राज्य स्तर पे एससीएल जो स्टेट सेंटर फॉर लिटरेसी है, उसका एक वेबिनार हुआ है जिसमें स्टेट एससीएल के अलग उनका उन्मुखीकरण किया गया है और स्टेट लेवल पे हमने एक जायजा लिया है कि अडल्ट लिटरेसी प्रोग्राम जो चल रहे हैं, अभी पढ़ना लिखना अभियान जो चल रहा है, उसका क्या स्टेटस है। उस वेबिनार में हम पाए हैं कि डिस्ट्रिक्ट्स को भी एक बार उन्मुखीकरण करके ये बताना उचित होगा कि डीसीएल का एग्जैक्ट रोल क्या है। दो हमने आपसे गाइडलाइंस शेयर किए हैं इससे पहले भी, पर हमें लगा कि एक विस्तृत चर्चा होनी चाहिए डीसीएल के रोल पर। जैसे सभी डिस्ट्रिक्ट से मेरे ख्याल से डाइट के स्टाफ जुड़े हैं और बहुत सारे लोगों को पता भी होगा, और मुझे ये भी बताया गया है कि अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट से जो रिसोर्स पर्सन्स जो डीसीएल से जुड़े हैं वो भी इस वेबिनार में जुड़े हैं, तो आप लोगों को भी काफ़ी हेल्पफुल होगा ये वेबिनार, ऐसा मान के मैं चल रहा हूँ। जितने भी स्टाफ डाइट्स से उपस्थित हैं, जैसे आप लोग स्कूल एजुकेशन विभाग में एकेडमिक मॉनिटरिंग और करिकुलम डेवलपमेंट ये सभी रोल आप लोग ऑलरेडी बखूबी निभा रहे हैं। सिमिलर रोल आप लोगों का रहेगा डीसीएल में, एकेडमिक मॉनिटरिंग में और करिकुलम डेवलपमेंट में, और कक्षा संचालन कैसे करना है।
ट्रेनिंग चलत हे ट्रेनिंग चलत हे।
अगर मैं एक उदाहरण आप लोगों को देना चाहूँ कि आज की तारीख में जो मोहल्ला क्लासेस संचालित हो रही हैं, वहाँ पे डाइट का, डाइट के स्टाफ का ये रोल था कि लास्ट मंथ हमने सेतु कार्यक्रम जो बनाए हैं एससीईआरटी से, उसका संचालन ठीक से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मोहल्ला कक्षा संचालन में क्या इश्यूज आ रहे हैं, वो फीडबैक आप एससीईआरटी को देते थे। सिमिलरली हमने लास्ट मंथ मोहल्ला साक्षरता केंद्र चालू किए हैं गवर्नमेंट के परमिशन से। अब डीसीएल का ये रोल रहेगा कि मोहल्ला साक्षरता केंद्र का संचालन ठीक से हो रहा है या नहीं हो रहा है। यहाँ से हमने दो बुक्स भेजी हैं। एक जो बुक है आकर झांपी, वो बेनिफिशियरी के पास रहेगा, असाक्षर के पास। दूसरा जो बुक है वो वीटी के पास रहेगा, जो वॉलंटरी टीचर जो पढ़ा रहा है। तो इस बुक को ठीक तरीके से पढ़ाया जा रहा है या नहीं जा रहा है, उसमें आपको अगर कुछ चेंजेस सजेस्ट करना है करिकुलम में और बुक्स में, वो भी आप डेफिनेटली बता सकते हैं। तो कक्षा संचालन क्योंकि जस्ट लास्ट महीने स्टार्ट हुआ है और अंदरूनी क्षेत्रों में और विलेजेस में काफ़ी ज़्यादा इश्यूज भी अभी आ रहे होंगे, तो डेफिनेटली आप लोगों का जो भी फीडबैक होगा एससीईआरटी को आप दीजिएगा, उसमें काफ़ी चेंजेस हम लोग कर सकते हैं। पढ़ना लिखना अभियान के तहत हम लोग जैसे ही 120 आवर्स का फिनिश करेंगे पूरा पढ़ाना, फिर उसके बाद एक असेसमेंट भी होगा। तो असेसमेंट का जो मॉनिटरिंग होगा अलग-अलग क्षेत्रों में जाके करना है, वो भी बेसिकली डीसीएल की ही जिम्मेदारी है, तो वो भी उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा।
एक जो प्रमुख फ़र्क है, अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि डाइट्स के मेंबर्स होते हुए और डीसीएल के मेंबर्स होते हुए एक प्रमुख डिफरेंस है जो आप लोगों को ध्यान में रखना है, वो ये है कि स्कूल स्कूल के बच्चों को पढ़ाने का तरीका और प्रौढ़ को पढ़ाने का तरीका जो है वो काफ़ी अलग है। जो अडल्ट साइकोलॉजी कहलाता है उस पर आपको ज़रूर ध्यान देना होगा, क्योंकि स्कूली बच्चों को आप डिसिप्लिन करके पढ़ा सकते हैं, परंतु जब अडल्ट को पढ़ाएँगे उसको काफ़ी इंसेंटिव दिखाने के पढ़ाना होगा कि वो पढ़ाई उसको कहाँ हेल्पफुल होगी। तो रिवर्स हम ये भी सोच सकते हैं कि हम जो पढ़ा रहे हैं उसको हेल्पफुल है कि नहीं है और उसमें अगर कुछ चेंजेस सजेस्ट करना है कि नहीं। तो कृपया डीसीएल के मेंबर्स इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि स्कूल बच्चों को पढ़ाने का तरीका अलग और प्रौढ़ों को जब आप पढ़ाने जाएँगे या फिर कक्षा संचालन करते हुए आप जब देखेंगे, इस बात का ज़रूर ध्यान में रखिएगा कि और उसके संबंधित में जो ऑब्जर्वेशंस है वो ज़रूर हमको बताएँगे। इस पूरे स्कीम का जो डिटेल्स है वो प्रशांत आपको अभी थोड़ी देर में और हमारी जो टीम है वो आपको बताएगी। उसमें एक प्रमुख बात है जो मैं बताना चाहता हूँ डीसीएल के मेंबर्स को स्पेशली। इस स्कीम में जो वॉलंटरी टीचर्स, जो भी स्वयंसेवी शिक्षक शिक्षक जो पढ़ा रहे हैं, उनको कोई भी तरह की मॉनेटरी इंसेंटिव नहीं है, तो मतलब वो फ्री में पढ़ा रहे हैं। तो सबसे बड़ा इंसेंटिव आपकी तरफ से उनको वही होगा कि आप उनका पीठ थपथपाएँ और वो जो अच्छा काम कर रहे हैं उनको रेगुलरली मोटिवेट करते रहें कि उनका जो कंट्रीब्यूशन है सोसाइटी की तरफ वो काफ़ी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, कोई भी मॉनेटरी इंसेंटिव एक्सपेक्ट ना करते हुए। तो ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपकी तरफ से जब आप फील्ड में जाएंगे, आप लोग जो ऑब्जर्व करेंगे, उनको मोटिवेट करते रहेंगे डीसीएल के मेंबर्स के द्वारा, वो काफ़ी आगे जाके हेल्पफुल होगा। और अगले आने वाले जो स्कीम है पढ़ना लिखना अभियान, तो ये इस साल बेसिकली एंड हो जाएगा, मेरे ख्याल से एक महीने के अंदर इसका क्लोजर होगा। उसके बाद जो आने वाला न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम है उसमें भी डीसीएल का काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभानी होगी। तो इसी इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स के साथ मैं अपना उद्बोधन एंड करता हूं और आशा करता हूं कि ये वेबिनार के बाद अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स में जो डीसीएल्स बने हैं उनका role, responsibility specially in terms of academic monitoring काफ़ी क्लियर होगा। और आगे जाके आपको कोई भी जानकारी या फिर कोई भी डाउट्स हो तो कृपया एससीईआरटी से और एसएलएमएस से ज़रूर संपर्क करें, हम लोग आपके डाउट्स क्लियर करेंगे। Thank you very much.
बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे ये थे एससीईआरटी के डायरेक्टर और एससीएल के अध्यक्ष, जिन्होंने आपको डीसीएल का रोल इस पूरे प्रोग्राम में क्या होगा और बहुत ही महत्वपूर्ण बातें आदरणीय सर ने बताई है कि बच्चों को पढ़ाने और बड़ों को पढ़ाने के तरीके में भी अंतर होगा और हमें समझना होगा कि बड़े कैसे सीखेंगे और आगे और सर के मार्गदर्शन में हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो आपको अभी आगे बताएंगे। तो मैं आदरणीय डायरेक्टर सर के निर्देशन में आज का जो टेक्निकल सेशन है उसकी ओर बढ़ता हूँ और आगे मैं आपको पढ़ना लिखना अभियान की विशेषताओं की ओर बताऊंगा, उससे एक परिचय परिचय कराना चाहूँगा कि ये पढ़ना लिखना अभियान क्या है। यह केंद्र प्रवर्तित कार्यक्रम है और इसे मैं पीपीटी के माध्यम से आपको बताना चाहूँगा। यह केंद्र प्रवर्तित कार्यक्रम है, आपको मालूम ही होगा, प्रौढ़ शिक्षा योजना के तहत यह बुनियादी साक्षरता पर केंद्रित है। पहले आपको मालूम होगा जब साक्षर भारत कार्यक्रम चलता था वो केवल ग्रामीण क्षेत्रों के लिए था, आ, लेकिन यह कार्यक्रम हमारे शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों के लिए है। इसमें पंद्रह वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को हमें शिक्षित करना है, साक्षर करना है। इनमें जो क्षेत्र लिए गए हैं वो है आकांक्षी क्षेत्र, आपको मालूम होगा दस आकांक्षी जिले हैं हमारे जो भारत सरकार द्वारा बनाए गए हैं। राष्ट्रीय और राज्य की जो एवरेज लिटरेसी रेट से कम साक्षरता वाले जिलों को भी इसमें शामिल किया गया है। सिक्सटी परसेंट से जो कम फीमेल लिटरेसी है उनको भी शामिल किया गया है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति या अल्पसंख्यक की जो अधिकता वाले क्षेत्र हैं उन्हें भी शामिल किया गया है। और जो एल डब्ल्यू ई इफेक्टेड हैं, जिसे हम वामपंथ उग्रवाद के प्रभावित जिले हैं, उनको भी प्राथमिकता दी गई है। आ, हम इसमें आपको मैंने बताया है कि यह बुनियादी साक्षरता पर केंद्रित है, ग्रामीण और दोनों शहरी क्षेत्रों में लागू होगा। और जैसा कि सर ने अपने प्रारंभिक उद्बोधन में आपको बताया कि इसमें इलिटरेट को लिटरेट करना है और असाक्षरों और जो स्वयंसेवी शिक्षक हैं, जो जिन्हें किसी भी तरह का मानदेय प्रदान नहीं किया जाता, ऐसे स्वयंसेवी शिक्षकों का चिन्हांकन किया जा चुका है और उसको बाकायदे जो हमारे स्कूल शिक्षा विभाग का वेब पोर्टल है सी जी स्कूल डॉट इन, उसमें अपलोड किया जा चुका है उनके नाम और वी टी एस के नाम। इसमें बुनियादी साक्षरता प्रवेशिका, सर ने आपको बताया कि यह आखर झापी जो प्रवेशिका है इसे तैयार कर ली गई है और इसे 120 घंटे में इसको पढ़ाना है। यानी प्रत्येक दिन यदि हम दो घंटे पढ़ाते हैं तो तीस दो महीने में यह हमारा पूरा होता है। मोहल्ला साक्षरता कक्षा का संचालन करने की अनुमति हमें जुलाई के लास्ट वीक में दे दी गई थी और अधिकांश जिलों ने एक जुलाई से कार्यक्रम शुरू कर दिया और शनय शनय जिलों में इसे प्रारंभ करते जा रहे हैं। आपने भी देखा होगा इसे। यह पूर्णतः स्वयंसेवी आधारित है, इसलिए मानदेय की इसमें कोई व्यवस्था नहीं है। अब हम ये समझते हैं कि यह पढ़ना लिखना अभियान के लिए राष्ट्रीय स्तर से लेकर ग्राम स्तर तक की क्या संरचना है। आपको मालूम ही होगा जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय कहलाता था वह बन गया है शिक्षा मंत्रालय, और शिक्षा मंत्रालय में एक अलग से अनुभाग होता है जिसे आ, हम राष्ट्रीय साक्षरता मिशन प्राधिकरण बोलते हैं, नेशनल लिटरेसी मिशन। यहाँ पर भी दो सभा होती है, सामान्य सभा और कार्यकारिणी। सामान्य सभा में माननीय शिक्षा मंत्री जी, केंद्रीय शिक्षा मंत्री जी उसके अध्यक्ष होते हैं और कार्यकारिणी में हमारे जो स्कूल शिक्षा की जो सचिव हैं वो इसके अध्यक्ष हैं।
और इसी प्रकार मेंबर सेक्रेटरी वहाँ के ज्वाइंट सेक्रेटरी स्तर के जो वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी होते हैं वो होते हैं, और वही राष्ट्रीय साक्षरता मिशन प्राधिकरण के डायरेक्टर जनरल भी होते हैं, जिन्हें हम हिंदी में महानिदेशक बोलते हैं। यदि हम स्टेट पर आए तो स्टेट पर इस कार्यक्रम को संचालित करने के लिए स्कूल शिक्षा विभाग में राज्य साक्षरता मिशन प्राधिकरण एक अलग से प्राधिकरण बना गया है, स्टेट लिटरेसी मिशन अथॉरिटी। इसमें दो सभा होती है, जिसमें एक सामान्य सभा और एक कार्यकारिणी। सामान्य सभा में माननीय मुख्यमंत्री जी अध्यक्ष हैं और कार्यकारिणी में माननीय स्कूल शिक्षा मंत्री जी अध्यक्ष हैं। यदि हम सामान्य सभा की बात करें तो माननीय प्रमुख सचिव या सचिव इसके मेंबर सेक्रेटरी होते हैं, जिसके अध्यक्ष मुख्यमंत्री होते हैं, और कार्यकारिणी में इसके मंत्री जी अध्यक्ष होते हैं, उसकी मेंबर सेक्रेटरी जो स्टेट लिटरेसी मिशन अथॉरिटी के जो डायरेक्टर होते हैं वो इसके मेंबर सेक्रेटरी हैं कार्यकारिणी में। इसी प्रकार आपको मालूम ही होगा कि जिले में जिला साक्षरता मिशन प्राधिकरण स्थापित किया गया है। जिला साक्षरता मिशन प्राधिकरण में सामान्य सभा में तो जनप्रतिनिधि अध्यक्ष होते हैं और कार्यकारिणी के अध्यक्ष माननीय कलेक्टर होते हैं, जिले के जो कलेक्टर होते हैं। मेंबर सेक्रेटरी इसमें जिला जो शिक्षा अधिकारी हैं वो इसके मेंबर सेक्रेटरी होते हैं, दोनों की सामान्य सभा और कार्यकारिणी के। ऐसे ही हम विकासखंड साक्षरता मिशन का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें एसडीएम अध्यक्ष होते हैं और मेंबर सेक्रेटरी वहाँ के बीओ होते हैं, यानी विकासखंड शिक्षा अधिकारी होते हैं। नगरीय साक्षरता मिशन भी नगरीय क्षेत्र में होता है। इसके नीचे हम जाएंगे तो ग्राम पंचायत में ग्राम पंचायत साक्षरता समिति होती है और नगरीय क्षेत्र में वार्ड साक्षरता समिति होती है। मतलब पूरे इस पढ़ना लिखना अभियान को संचालित करने के लिए एक व्यवस्थित संरचना इसमें रखी गई है, लेकिन अंत में मोहल्ला साक्षरता केंद्र इसके केंद्र में होता है, पढ़ने वाले और पढ़ाने वाले। नेक्स्ट आपको बता दूं, इसी तरह से अकादमी एकेडमिक जो स्ट्रक्चर बनाया गया है वह है तीन स्तर पर इसका एकेडमिक स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर है। आपको मालूम ही होगा शिक्षा विभाग के पूरे अकादमिक कार्यों के लिए राष्ट्रीय स्तर पर एनसीईआरटी, जो कि नाम प्रचलित है, आप जानते ही होंगे, एनसीईआरटी होता है और एनसीईआरटी में राष्ट्रीय साक्षरता केंद्र नेशनल सेंटर फॉर लिटरेसी स्थापित किया गया है। इसी प्रकार स्टेट में एससीईआरटी जहां पर हम लोग बैठे हैं और हमारे डायरेक्टर सर और प्रकोष्ठ के दो प्रभारी यहाँ पर प्रीति सिंह मैडम और के के सोनी जी यहाँ पर बैठे हुए हैं और एडिशनल डायरेक्टर भी अभी आएंगे समापन पर, तो वे सारे लोग हमारे इस राज्य साक्षरता केंद्र में हैं, जिसको हम बोलते हैं स्टेट सेंटर फॉर लिटरेसी, जिसके अध्यक्ष माननीय डायरेक्टर साहब जो यहाँ पर विराजमान हैं वो इसके अध्यक्ष हैं। इसमें हम बहुत सारे लोगों को हमने लिया हुआ है जो फैकल्टी मेंबर्स भी हैं, हमारे जो इंटरनेशनल नेशनल लेवल के जो एनजीओ सेक्टर के लोग हैं, जैसे हमारे यहाँ अपना यूनिसेफ है और समर्थ है, इस तरह की संस्थाएं हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, कुछ एक्सपर्ट्स भी इसमें लिए गए हैं। और इसी प्रकार डिस्ट्रिक्ट में जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान डाइट जो गठित है, डाइट में हम डिस्ट्रिक्ट सेंटर फॉर लिटरेसी जिसमें आप सभी हैं उसको शामिल किया गया है और इसमें डीओ अध्यक्ष हैं और वाइस चेयरमैन इसके डाइट के प्रिंसिपल हैं और आपके यहाँ फैकल्टी मेंबर और अन्य लोग इसके मेंबर हैं। तो यह एकेडमिक जो स्ट्रक्चर है एनसीईआरटी में एनसीएल, एससीईआरटी में एससीएल और डाइट में डीसीएल, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट, आ, ये आपको बता दूं कि ढाई लाख का हम लोगों को टारगेट इस समय मिला हुआ है, जिसको दो महीने के भीतर हमको साक्षर करना है। और ये ढाई लाख को हमने अट्ठाईस जिलों में उनके चिन्हांकन के हिसाब से लक्ष्य दिया है। डायरेक्टर सर की ओर से सभी जिलों को ये लक्ष्य प्रदान कर दिए गए हैं और प्रत्येक दस असाक्षरों पर एक स्वयंसेवी शिक्षक नियुक्त किए गए हैं। ये जिलेवार लक्ष्य आपको भेजे हैं, ये भी हम लोग आपको अलग से शेयर भी कर देंगे। ये जिलेवार लक्ष्य हैं, ये ढाई लाख है और हमारे पच्चीस हजार हमारे स्वयंसेवी शिक्षक जिनका चिन्हांकन किया जा चुका है, इनका बाकायदे फोटो भी अपलोड किया जा रहा है। मुझे बताती खुशी हो रही कि हम छप्पन परसेंट फोटो शिक्षार्थियों की और हमारे जो स्वयंसेवी शिक्षकों की ये मार्गदर्शिका और प्रवेशिका के साथ आ, हम लोग भेज भी चुके हैं। इसके बारे में अभी विस्तार से अलग एक सत्र होगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि वो क्यों अपलोड किया जा रहा है फोटो और उसका उद्देश्य क्या है। हम चलते हैं आपके कार्यों की तरफ। तो अभी हम डीसीएल द्वारा जो शिक्षा विभाग और डाइट के वरिष्ठ अधिकारी और रिसोर्स पर्सन व कुशल प्रशिक्षकों का चिन्हांकन और प्रशिक्षण इसमें करना होगा। आपको बता दूं सबसे पहले कि जो हमने हमारे ज़िले में रिसोर्स पर्सन बने हैं और मास्टर ट्रेनर्स हैं, इसका चिन्हांकन और प्रशिक्षण हमको करना होगा। और जिला स्तरीय जो प्रशिक्षक द्वारा हमको प्राइमर्स जो हैं और शिक्षण गाइड इत्यादि हमको बनानी होगी। वैसे इस वर्ष का हम लोगों ने बना लिया है और आगे के आने वाले समय में जब हम लोग इस काम को करेंगे तो हम ई सामग्री और और स्वयंसेवी शिक्षकों का भी प्रशिक्षण हमको करना होगा। हम लोगों ने शुरू में लगातार इस वर्ष दो से तीन बार ऑनलाइन प्रशिक्षण दिया है। कुछ जिलों ने ऑफलाइन प्रशिक्षण भी दिया गया, लेकिन जिन जिलों में नहीं हुआ होगा, क्योंकि ऐसा होता है जब हम लोगों ने सर्वेक्षण किया था उस समय स्वयंसेवी शिक्षकों कोई और थे, और अब जब जब हम प्रैक्टिकली गांव में जा रहे हैं तो स्वयंसेवी शिक्षक यदि बदलते हैं तो उनका प्रशिक्षण किया जाना बहुत जरूरी है। इसलिए हम हमारे जो वीटीज हैं उनका ट्रेनिंग किया जाना बहुत ज़रूरी है। तो आ, यह दायित्व तो होगा कि उन्हें आप भली भांति अच्छे से प्रशिक्षित करें। एक और काम हमको इस हफ्ते हम लोग करने जा रहे हैं, आ, जो है हमारे जनप्रतिनिधि हैं पीआरआईज, उनका भी हमको उन्मुखीकरण करना है, क्योंकि यह पूरे अभियान का नेतृत्व चाहे ग्राम पंचायत हो, चाहे जनपद पंचायत हो, चाहे जिला पंचायत हो, चाहे ब्लॉक और हमारा पूरी विधानसभा या लोकसभा क्षेत्र जो होता है उसमें माननीय जनप्रतिनिधि हैं, उनका उन्मुखीकरण हम लोग अभी बहुत जल्दी डीसीएल के माध्यम से करेंगे और एक हम लोग स्टेट लेवल पर इसके लिए भी वेबिनार करेंगे। इसका उन्मुखीकरण आप अपने लेवल पर अभी से कर सकते हैं। उनको बताना है कि आपके नेतृत्व में यह कार्य होना है। उनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है स्थान दिलाने के लिए। मोहल्ला साक्षरता कक्षा में कौन आ रहा है, कौन नहीं आ रहा है, किसकी निरंतरता है, किसकी निरंतरता नहीं है, उनका बहुत अहम रोल होता है। इसलिए माननीय जो जनप्रतिनिधि, खासतौर पे पंचायती राज प्रतिनिधि, उनकी विशेष रूप से हमको उन्मुखीकरण करना होगा।
डाटाबेस सपोर्ट हमको करना होगा, जो अभी डेटा हम का वो एमआईएस सिस्टम हम लोग डेवलप कर रहे हैं, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम यानी प्रबंध सूचना तंत्र, कितने पढ़ रहे हैं, कितने की फोटो अपलोड हुई, कौन किस पार्ट में है, कौन असेसमेंट के नज़दीक है, किसकी क्या स्थिति है, ड्रॉप आउट्स हो रहा है कि नहीं हो रहा है, हो रहा है तो उसके लिए हम क्या उपाय कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। हम लोगों ने एक एमआईएस सिस्टम डेवलप किया है और उसके माध्यम से ये डेटाबेस में आपको सपोर्ट करना होगा। शिक्षा गुणवत्ता की जो निगरानी आपको करनी है, इसको भी आपका महत्वपूर्ण तरीके से ही होगी। नेक्स्ट, आपको बता दूं कि हमें कम्युनिटी के लिए और मीडिया के लिए और आईसी एक्टिविटीज का आयोजन हम लोग को आ, करना होगा। हम हमको ध्यान रखना होगा कि हमको समुदाय को साथ में लेना है और जो मीडिया है हमारा, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, प्रिंट मीडिया हो, सोशल मीडिया हो, इसमें निरंतरता बहुत ज़रूरी है कि कार्यक्रम के लिए क्या चल रहा है यह भी हमें बताना होगा। और आईसी गतिविधि यानी इंफॉर्मेशन, एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन, आपको मालूम ही होगा सूचनाएं लगातार ऊपर से नीचे तक जा रही हैं कि नहीं जा रही हैं, यह भी हमारा डीसीएल का काम होगा। हमारा जो आ, शिक्षा का काम यानी शिक्षा देना, उनको सिखाना, यह भी काम डीसीएल का होगा। और कम्युनिकेशन यानी आपको कम्युनिकेशन हमेशा बनाए रखना, यह भी इसके लिए कुछ कुछ गतिविधियों का आयोजन करना, यह भी हमारा काम होगा। नगर ब्लॉक के साथ समीक्षा बैठकों का कैलेंडर तैयार करना, यह भी हमारा काम होगा। और मंथली प्रोग्रेस रिपोर्ट जो होती है एमपीआर का संग्रहण करना, संकलन करना और पोर्टल पर प्रस्तुत करना, ये भी हमारा इसमें काम होगा। और वॉलंटियर टीचर की ट्रेनिंग का कार्यक्रम भी हमको करना होगा और इसके लिए शेड्यूल बनाना होगा। निश्चित रूप से कि लगातार हम बार बार उन्हें प्रशिक्षण भी दें और उनका उन्मुखीकरण भी करें। इसी प्रकार अभी आगे आने वाले समय में जब असेसमेंट करेंगे तो हमको मूल्यांकनकर्ता परीक्षा केंद्र निर्धारित करने होंगे, मूल्यांकनकर्ताओं की पहचान भी करनी होगी, यह भी डीसीएल का काम होगा। और इसी प्रकार हमको एनआईओएस में पंजीयन करना कि कितने लोग परीक्षा में बैठने वाले हैं आकलन में और कितने और परिणाम होगा, तो सर्टिफिकेशन का भी काम होगा। इसी प्रकार ज़िले द्वारा अपने रिपोर्ट की गुणवत्ता निगरानी और तैयारी करना, यह भी आपका काम होगा। आप एनुअल प्लान बनाना, उसका बाकायदे वार्षिक कार्य योजना बनाकर डीएलएमए को सौंपना, यानी डिस्ट्रिक्ट लिटरेसी मिशन अथॉरिटी यानी कलेक्टर की अध्यक्षता में जो कमेटी है उसको आप एक्शन प्लान बनाएंगे और उसको सौंपेंगे। यह आपको मालूम होगा कि हाँ, अभी तक हमारे स्टेट में कोरोना के बावजूद भी बहुत तेज़ी से काम हुआ और मुझे लगता है कि छत्तीसगढ़ पहला ऐसा राज्य है जहां पर हम लोग इस कार्यक्रम को अन्य राज्यों की तुलना में बेहतर ढंग से क्रियान्वित कर पा रहे हैं। हालांकि अभी बहुत कुछ करना बाकी है। एससीईआरटी जहां पर हम लोग बैठे हुए हैं, यहाँ पर स्टेट सेंटर फॉर लिटरेसी का गठन हो गया है और इसके अलावा यूनिसेफ और एसएलएमए के बीच में एक अनुबंध हुआ है। वो अनुबंध है जिसके तहत हम लोग बच्चों की पढ़ाई के साथ साथ सीख कार्यक्रम के साथ साथ हम लोग पढ़ना लिखना अभियान में भी यूनिसेफ की मदद ले रहे हैं और दो कंसल्टेंट हमारे साथ नियमित रूप से जुड़े हुए हैं और काम कर रहे हैं और कुछ ज़िलों में, बारह ज़िलों में हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट मैनेजर्स भी काम कर रहे हैं।
ऐसा ऐसे ही इसी प्रकार डाइट्स में सभी जिलों में जिला साक्षरता केंद्र डिस्ट्रिक्ट सेंटर फॉर लिटरेसी का गठन कर उनकी ऑनलाइन मीटिंग भी कर ली गई है, आपको मालूम होगा। जहां पर डाइट नहीं है वहां पर भी जिला साक्षरता जिला मतलब जिला साक्षरता केंद्र यानी डिस्ट्रिक्ट सेंटर फॉर लिटरेसी का गठन कर लिया गया है, उनकी बैठक भी हो चुकी है। हम देखा जाए तो हमारे जो सभी जिलों में असाक्षरों का स्वयंसेवी शिक्षकों का चिन्हांकन कर हमने C G school dot in portal बनाया है, जिसमें सभी लोगों का नाम अपलोड कर दिया गया है। अभी ये जो किताबें हैं जो आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये किताबें एस सी एल से एस सी एल से बनाई गई हैं एस सी आर टी के निर्देशन में, और हमारे इसमें यूनिसेफ कंसल्टेंट और बाकी पूरे लोगों का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। ये दो किताबें बनाई हैं, एक स्वयंसेवी शिक्षकों के लिए मार्गदर्शिका बनी है और एक ये किताब जो है वो पढ़ने के लिए, जिसमें 24 पार्ट दिए हुए हैं। हमने बाकायदे इसका वीडियो भी बना लिया, एक एक पार्ट का वीडियो भी एस सी आर टी में बनाया है, उसे भी हमने अपलोड कर दिया है, जिसे आपके डीसीएल ग्रुप में भी हम लोग अभी अपलोड करने वाले हैं। बहुत बढ़िया ढंग से इसको बनाया गया है ताकि इसको कैसे पढ़ाया जाए। और अभी हम लोग महत्वपूर्ण काम करें, ये किताबें छप तो जाती हैं, राज्य स्तर पर भी रहती हैं, कई बार जिला स्तर पर रहती हैं, कभी ब्लॉक में पड़ी रहती हैं, लेकिन जिसके लिए यह किताब बनी है उस तक नहीं पहुंच पाती हैं। इसलिए हमारे डायरेक्टर एस सी आर टी ने बहुत अच्छा तरीका इसके लिए निकाला है। यह किताब के साथ एक ऐप बनाया गया है और एक पोर्टल है जो C G school dot in portal, और एक ऐप बनाया गया है S L M S C G P L A app, जिसमें किताब के साथ शिक्षार्थी की फोटो और ये स्वयंसेवी शिक्षक मार्गदर्शिका के साथ स्वयंसेवी शिक्षक की फोटो अपलोड की जा रही है। बाकायदे इस अपलोड की सूचना दिन में तीन बार हम पूरे ग्रुप में डालते हैं और वो पूरे पूरे ज़िले बड़े अच्छे से चल रहे हैं और हम लोग ग्रेडिंग करते हैं। ये फोटो अपलोडिंग का कार्य चूंकि अब अभी खेती बाड़ी का समय चल रहा है इसलिए बड़ा दुष्कर कार्य है और इस कार्य में अभी 56% हमको सफलता मिली है। इसमें एक दो तीन चार पाँच छः सात जिले, एक मिनट, हमारे छह जिले कोरिया, बलरामपुर, सरगुजा, सूरजपुर, कांकेर, मुंगेली जो जिला है वह ए श्रेणी में आ गया है। मैं इन को बधाई देता हूं। और अभी हमारे कुछ जिले बी में हैं, कुछ जिले सी में हैं, लेकिन नारायणपुर, कोरबा अभी भी डी में हैं। इनकी हालत चिंताजनक है। इन जिलों में थोड़ा ज़्यादा आपको सपोर्ट करना होगा और तेज़ी से उनको ऊपर लाने का प्रयास करना होगा। ये हमारा भी बहुत प्रमुख काम है। जब किताबें पहुंच जाएंगी, फोटो अपलोड हो जाएंगी, तभी तो सही ढंग से पता चलेगा। तो यह काम भी हमारा हमारा हमारे को ये सपोर्ट करने का है। पी जो हमारे डीसीएल के लोग हैं इसको सपोर्ट करेंगे इस काम को आ, कि हम उनको पूरी तरह सपोर्ट करें। नेक्स्ट, हमारे आ, आपको मालूम ही होगा कि ये ट्रेनर कैसे बनाए गए हैं। वीटी, एमटी और आरपी को आपको समझना होगा। प्रत्येक 10 असाक्षरों पर एक हमारे क्या बने हैं, वीटीज बने हैं और 20 वीटी पर क्या होंगे, एक हमारे कुशल प्रशिक्षक होंगे। यानी जितने 20 वीटी पर एकेडमिक उनको मॉनिटरिंग करने के लिए, उन्हें प्रशिक्षित करने के लिए एक कुशल प्रशिक्षक पूरे प्रदेश में चिन्हांकित किया गया है। और कुशल प्रशिक्षक कौन है? हमारे टीचर्स हैं, जो प्रशिक्षण देकर लेकर प्रशिक्षण देना बहुत अच्छे से जानते हैं। इनका प्रशिक्षण भी हमने ऑनलाइन प्रशिक्षण यहाँ से पूरा किया है। एससीएल के हमारे जो प्रकोष्ठ के पदाधिकारी हैं उनके साथ ही आपको याद होगा कि हम लोगों ने जो पंचायत ग्रामीण विकास संस्थान है वहाँ से ये प्रशिक्षण ठाकुर प्यारेलाल पंचायत एवं ग्रामीण विकास संस्थान वहाँ से प्रशिक्षण किया था, जिसमें कुशल प्रशिक्षकों को और रिसोर्स पर्सन को वहाँ ट्रेनिंग दी थी। आपको मतलब बता दूं मैं, दस पे एक वीटी और बीस पर एक एमटी यानी कुशल प्रशिक्षक और तीस कुशल प्रशिक्षकों पर एक रिसोर्स पर्सन बनाया गया है। वह ये एक रिसोर्स पर्सन को भी प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है, जिन्हें आप हमेशा प्रशिक्षित करेंगे, रूबरू प्रशिक्षण आपको करना है। आपको मैंने बताया C G school dot in portal बनाया गया है, सी जी पढ़ना लिखना अभियान का ऐप बनाया गया है और हमने सभी का व्हाट्सएप ग्रुप भी बना लिया है और टेलीग्राम ग्रुप भी हमने बना लिया है। तो मेरा ये अनुरोध रहेगा कि आप टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें। आकलन के जो बिंदु है, जिसे अभी कक्षा संचालन में आपको बताया गया है, हमको इसके तीन ही बिंदुओं पर इस समय आकलन होना है और वह है पढ़ना, तीस शब्द प्रति मिनट की गति से बोलकर पढ़ना, संकेत विज्ञापन पत्र पत्रिका पढ़ लें, लिखना यानी सात शब्द प्रति मिनट की गति से नकल करना, पांच शब्द प्रति मिनट की गति से इमला पत्र, आवेदन पत्र, फॉर्म इत्यादि भर लेना, गणित यानी सौ तक अंक का लिखना पढ़ना और सामान्य जो जोड़ घटाना गुणा भाग आपको करने की हो गया। यानी बुनियादी साक्षरता केवल थ्री आवर्स के कारण ही है और आपको रीडिंग, राइटिंग और गणित इसमें ही आपको ध्यान देना है। आपको मालूम ही होगा, इसलिए हमको फोकस करना है। ये दो महीने के बाद, ये जुलाई अगस्त अगस्त के बाद जब भी हम इस कार्यक्रम का आकलन कर लेते हैं, भारत सरकार ने जो हमारा शिक्षा मंत्रालय है, यह जब कार्यक्रम आया था उस समय राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषित नहीं हुई थी, लेकिन जैसे ही यह कार्यक्रम बनाया गया वैसे ही राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषित कर दी गई। और जैसे ही राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषित की गई तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के हिसाब से उसमें जो प्रौढ़ शिक्षार्थियों के लिए तय मापदंड बनाए गए हैं उसके हिसाब से एक नया कार्यक्रम लॉन्च होने वाला है। इसकी प्रारंभिक तैयारी, इसकी प्रारंभिक बैठक हमारी शिक्षा सचिव मैडम की अध्यक्षता में हो चुकी है, हमारे प्रदेश के अधिकारियों के साथ, माननीय सचिव स्कूल शिक्षा प्रमुख सचिव और डायरेक्टर सर के साथ। और यह हमारा अगस्त सितंबर में ये प्रोग्राम भी लॉन्च होने वाला है। जो जो आपको बता दूं, इसमें फाउंडेशन लिटरेसी और न्यूमरेसी ये तो रहेगा ही रहेगा, इसके साथ साथ critical life skill, vocational skill, basic education और कंटिन्यू एजुकेशन की बात होगी। ये यह प्रोग्राम बहुत ही अच्छा है। इसके प्राइमर भी हमारे पास आ चुके हैं, ये उड़ान, इसको लेकर हम लोग स्थानीय स्तर पर प्राइमर बनाएंगे जो हमारे तेरह बिंदुओं पर आधारित रहेगी। ये आप देख लीजिए, ये ये चार प्रकार के ये अभी आए हैं और इसमें जो है वो आ, इसके आधार पर हम क्षेत्र आधारित अभी प्राइमर बना रहे हैं। इसका भी काम हमने शुरू कर दिया है। क्षेत्र की आवश्यकता के लिए नीड असेसमेंट हमारा पंद्रह जिलों में चल रहा है। यह भी काम हमारा एससीएल के द्वारा हम लोग कर रहे हैं। नेक्स्ट, या ये यूनिसेफ के साथ जो हमारा अनुबंध है वो अनुबंध की कॉपी है। नेक्स्ट, ये कुछ झलकियां हैं जो हमारे एससीएल के साथ हम लोगों ने जो ट्रेनिंग की थी निमोरा में, वो ये ट्रेनिंग है जिसमें हमारे प्रकोष्ठ के जो प्रभारी हैं उस समय प्रभारी वो भी दिखाई दे रहे हैं। खासतौर पे अभी जो दो लोग विराजमान हैं, मैडम प्रीति सिंह और के के हमारे सोनी जी भी यहाँ पर बैठे हुए हैं। आप दोनों भी इस प्रकोष्ठ के सम्मानीय सदस्य हैं S C S C R T के, एस सी एल के। नेक्स्ट, ये हम लोग अलग अलग तरीके से इसका प्रशिक्षण आपको प्रदान किए थे और ये बहुत अच्छे से प्रशिक्षण आयोजित किया गया था। नेक्स्ट, ये आपको आखर जापी प्रवेशिका जो मैं आपको दिखा रहा था शायद छोटा दिखाई दिया होगा, ये दो है प्रवेशिका और मार्गदर्शिका जो आपको क्रमशः दिखाना है। नेक्स्ट, यह बीच बीच में लगातार हमारे डायरेक्टर सर द्वारा नियमित रूप से हमारे एस एल एम में बैठक की जाती है, ट्रेनिंग दी जाती है और नियमित समीक्षा इसकी करते हैं, साप्ताहिक समीक्षा होती है हमारे कार्यक्रमों की और मंत्रालय से और एस सी आर टी से बैठकें भी होती है। समाचार पत्रों में भी लगातार इसका प्रचार प्रसार करना है और मुख्य रूप से जो हमारा डीसीएल है उनके सभी लोगों से निवेदन है कि जो भी बैठक करें आज की उन्मुखीकरण सहित सभी का व्यापक प्रचार प्रसार किया जाना है। ये हमारे कक्षा संचालन प्रारंभ हो गई है। पांचों संभाग की एक एक फोटो हमने आपके लिए दिए है। मोहल्ला साक्षरता कक्षा बस्तर संभाग के बाद देखिए रायपुर संभाग की तस्वीर है, ये दुर्ग संभाग की तस्वीर है। नेक्स्ट, ये बिलासपुर संभाग के देखिए घर में मोहल्ला का साक्षरता कक्षा चल रही है और ये हमारी सरगुजा संभाग में मैदान में साक्षरता मोहल्ला साक्षरता कक्षा चल रही है। जहाँ जैसे हैं ये मॉनिटरिंग के, के बारे में हम लोग लास्ट में आपको बताएंगे। और नेक्स्ट, ये प्रपत्र डेवलप किया गया है। अभी मेरी बात इतना ही। मैं आ, पढ़ना लिखना अभियान के बारे में आ, मैंने एक प्रारंभिक आ, जो परिचय था उसका प्रस्तुत किया है। यह मुख्य रूप से बुनियादी शिक्षा पर केंद्रित है, आपको मालूम ही होगा। और मैं अब अपनी बात को यहीं पर समाप्त करता हूँ।
बहुत धन्यवाद सर। और पढ़ना लिखना अभियान की जो जानकारी आपने हमें प्रदान की है, डेफिनेटली डीसीएल के मेंबर्स उससे लाभान्वित होंगे। धन्यवाद सर। आगे का सत्र जो है वो मोहल्ला साक्षरता कक्षाएं किस तरीके से संचालित की जाएं एवं उसमें जो पढ़ाने के लिए जो गतिविधियां हैं, प्रौढ़ की प्रौढ़ शिक्षार्थियों को पढ़ाने का तरीका है, उसकी जानकारी के लिए मैं बुलाना चाहूँगी UNICEF consultant doctor Manisha Vats madam को, और आप हमें मोहल्ला साक्षरता कक्षाओं के बारे में बताएं।
नमस्कार साथियों, अभी हमने पढ़ना लिखना अभियान के बारे में पूरी तरह से जाना। आदरणीय राहुल सर ने और पांडे सर ने इस वेबिनार का उद्देश्य बताया और बहुत ही सरल और सहज तरीके से पांडे सर ने पढ़ना लिखना अभियान और साक्षरता की परिभाषा को परिभाषित किया। आ, मुझे जो ज़िम्मेदारी मिली है वो कक्षा संचालन और प्रौढ़ों को समझने की है, जो कि हमारे इस कार्यक्रम का मूल है। हम जब हमारी जो कक्षाएँ संचालित हो रही हैं वो किस प्रकार से हो, वो बहुत सफल हो, बहुत सार्थक हो और जिससे कि शिक्षार्थी बहुत कम समय में बहुत अच्छे प्रकार से सीख सके। तो बहुत ही संक्षेप में हम देखेंगे कि हम हमारा जो वास्ता है इस समय प्रौढ़ों से है। अभी तक आप सभी लोग बच्चों के साथ कार्य करते हुए आए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं किसी तरह से बच्चों के माता-पिता के साथ कहीं ना कहीं संपर्क होता है, तो हम उनके साथ भी काम करने का अनुभव रहा है। लेकिन हमें मूलतः इस समय प्रौढ़ों को पढ़ाने की ज़िम्मेदारी है। तो आ, हम जानते हैं कि हमारा जो लक्षित समूह है, जो हमारा प्रौढ़ है, वो एक ऐसे उम्र में है, एक ऐसी परिस्थिति में है जो कमा रहा है, खा रहा है, परिवार की देखभाल कर रहा है, लेकिन आ, उसके पास अंक ज्ञान, अक्षर ज्ञान नहीं है। तो सबसे पहले प्रौढ़ों को समझने के लिए हमें उसके सम्मान का बहुत ध्यान रखना होता है कि बहुत सम्मान से हम उसे बुलाएंगे, बहुत सम्मान से उसे हम जानकारी देंगे, क्योंकि उसके पास जीवन का अनुभव अगाध अनुभव है, जो कि शायद वो अनुभव हमारे पास भी उस क्षेत्र में उतना ना हो। उसके अनुभव को इस अंक ज्ञान, अक्षर ज्ञान से हमें जोड़ना है, वो उसी से अछूता है। किन्हीं कारणों से वो विद्यालय नहीं जा पाया और साक्षर और शिक्षित नहीं हो पाया है। तो प्रौढ़ों को सबसे पहले समझना, हम सभी जानते हैं, हम अभी इसी उम्र में हैं कि कुछ भी नया सीखना होता है तो हम उतने उत्साहित नहीं होते। तो प्रौढ़ हमारे उतने उत्साहित नहीं होते, जिज्ञासु नहीं होते और बहुत जल्दी निराश होते हैं। जबकि हमारे बच्चे जो हैं बहुत उत्साहित होते हैं, बहुत आशावादी होते हैं। यदि एक बार वो लिखने में असफल होते हैं तो दूसरी बार वो उस चीज़ को बार-बार प्रयास कर सकते हैं। लेकिन ये हमारे प्रौढ़ों की मानसिकता होती है कि यदि हम एक बार असफल हुए तो दूसरी बार हम कोशिश कम करते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि प्रौढ़ों को प्रोत्साहित करना, उनका मोटिवेशन लेवल बहुत हाईली बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। यदि वो एक बिंदु भी खींचते हैं लिखते समय या एक अक्षर को पहचानते हैं, एक शब्द को पहचान कर पढ़ लेते हैं, तो उनका उत्साहवर्धन करना बहुत ज़रूरी है। उससे उनमें उत्साह आएगा और वो आगे सीखने के लिए तत्पर होते हैं। हालांकि पांडे सर ने भी बताया था, आखर जापी प्रवेशिका जो है वो प्रौढ़ों के लिए विशेष रूप से बनाई गई है, एक विशेष पद्धति से है, जिससे कि कम समय में और बहुत सहजता से, सरलता से सीखते हैं। एकीकृत प्रवेशिका है, बहुत इंटीग्रेटेड है, जिसमें कि पढ़ना, लिखना, गणित, थ्री आर्स जो हमारे हैं, रीडिंग, राइटिंग और अर्थमेटिक, तीनों एक साथ चलते हैं और यह पाठ्यक्रम कक्षा तीन के स्तर तक पर आधारित है। एक से लेके एक हजार तक की गिनतियां, पहचानना, पढ़ना, जमा, घटाना, गुणा, भाग करना, दशमलव, हिसाब किताब करना, ये सारी गणित की चीजें हम इस प्रवेशिका के माध्यम से सीखते हैं। इसी तरह से भाषा में अक्षरों को पहचानना, क्योंकि ये एक साइकोलॉजी पर और लर्निंग के मेथड्स पर आधारित है कि हम कुछ भी सीखते हैं तो उसको सबसे पहले पहचानते हैं, उसकी छवि हमारे दिमाग में बनती है, उसके बाद हम अपने अनुभव के हिसाब से उसको कोरिलेट करते हैं, फिर हम हमारा जो सीखना है वो बहुत सुदृढ़ होता है, स्थायित्व होता है। तो प्रौढ़ों को जानने के लिए हमें इन बातों को ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अब हम चलते हैं कक्षा संचालन पर। कक्षा संचालन पे हमें क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, क्योंकि आप सभी सम्मानित डीसीएल के जो मेंबर्स हैं उनका अभी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। हमारे हर जिले में मोहल्ला कक्षा, साक्षरता कक्षा संचालित है, हमें उनकी मॉनिटरिंग करनी है। हम सभी जानते हैं कि किसी भी कार्यक्रम की रीढ़ जो होती है वो मॉनिटरिंग होती है। हमने बहुत अच्छे से कार्यक्रम का शुभारंभ कर दिया, बहुत अच्छे से कक्षा में आने भी लगे, लेकिन हमें समय-समय पर जाकर देखना है कि कक्षाएं अच्छे से संचालित हो रही हैं कि नहीं, प्रौढ़ों को के समय में कोई व्यवधान तो नहीं है, क्या उनके घर के दायित्व तो उनको कक्षा में आने तक रोक रहे हैं, या फिर उनको हमारी जो पढ़ाने की तकनीक है वो कुछ उसमें उसको असुविधा है या उनको समझने में परेशानी आ रही है, हम उनके आत्मसम्मान का शायद उतना ध्यान नहीं रख पा रहे हैं। तो इन छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। इसमें आ, हम देखते हैं कि कक्षा का स्थान बहुत उचित होना चाहिए। जैसा कि नाम है अभी मोहल्ला साक्षरता कक्षा, तो एक एरिया में किसी के घर के वरांडे में हो सकता है, हमारे सांस्कृतिक मंच पर हो सकता है, किसी चौपाल में भी हो सकता है, ग्राम पंचायत में भी हो सकता है। ये बहुत ही लचीलापन है और इसमें हम इस कक्षा को कहीं पर भी लगा सकते हैं और उसमें पांच लोग, दस लोग, सात लोग, जितने लोग आते हैं उसमें आ सकते हैं और उनके समय के अनुसार इस कक्षा का संचालन होना है। यदि उनको शाम को सुविधा है शाम को, दोपहर को सुविधा है तो दोपहर को। तो जब मॉनिटरिंग के लिए आप सभी जाएंगे तो इन चीज़ों का ध्यान रखें।
और जो एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि हमारी जो प्रवेशिका है, जो हमारा अंक ज्ञान, अक्षर ज्ञान है, उसको वो आ, समझ पा रहे हैं कि नहीं, देख उनको सीख पा रहे हैं कि नहीं, क्या हम उसी पद्धति से पढ़ा रहे हैं, ये भी आप ज़रूर देखिएगा। यदि हम आ, आ, काम है आ की मात्रा, माँ काम, इस तरह से यदि पढ़ाएंगे तो वो उतना जल्दी नहीं सीखेंगे। हमारी जो ये मैथडोलॉजी है, इसमें हमने शब्दों को पहले पहचानना, उसके बाद हम अक्षरों तक जाते हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण है कि उनके अनुभव से इसको जोड़ना है। काम से सभी लोग जुड़े हैं, तो इसलिए इस तरह की चीज़ें यदि बातचीत के दौरान चर्चा हम करते हैं, जो हमारा वीटी है इस तरह का प्रयोग कर रहा है, तो वो बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से सीखेंगे। बहुत सारी गतिविधियां हमने प्रशिक्षण के दौरान उनको बताई हैं कि हमें पढ़ने की गतिविधि कौन सी होनी चाहिए, लिखने की कौन सी होनी चाहिए, इसके साथ साथ हमारी गणित की कौन कौन सी गतिविधियां हैं जो कि हमारे आसपास के वातावरण में हैं चीज़ें, उनका उपयोग करके किस तरह से हम जल्दी से जल्दी उनको सीखने में मदद करें। और सबसे बड़ी बात, उनको लगे ही ना कि हम कक्षा में हैं, हम सीखने और सिखाने आए हैं। यदि हम प्रौढ़ को कुछ सिखा भी रहे हैं तो बहुत सारी चीज़ें हम उनसे भी सीख सकते हैं। कोई लोक कथा बता सकते हैं, कोई लोकगीत बता सकते हैं, कोई जीवन का अनुभव बता सकते हैं, कोई जीवन कौशल का कोई अनुभव बता सकते हैं, जो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, जिसका उपयोग हम आगे के कार्यक्रम में और उसमें कर सकते हैं। तो कक्षा संचालन के में हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना है, स्थान उचित हो, समय उनका उचित हो और प्रौढ़ों का सम्मान वो किया जाए, उस पद्धति से हम पढ़ाएं। आकर झांपी से पढ़ा रहे हैं कि नहीं, ये भी ध्यान रखना है। और वीटी के पास मार्गदर्शिका है, ये भी हमें ध्यान रखना है कि उनके पास है कि नहीं। और जो हमारा वीटी जब इसको पढ़ाने के लिए जा रहा है तो उसका अध्ययन कर ले, एक बार उसमें नजर मारे कि पहले पार्ट में क्या है, पहले पार्ट में कौन से अक्षर हैं, कौन सी मात्राएं हैं, किस तरीके से हमें पढ़ाना है, अभ्यास कराना है। और एक मॉनिटरिंग के समय आप एक बात बहुत ज़रूर ध्यान रखिएगा कि हमारे हर चार पाठ के बाद जांच पत्र है, वो जांच पत्र उन चार पाठों के आधार पर है कि उतने अक्षर पहचानना, पढ़ना, लिखना सीख गए हैं कि नहीं, उतना गणित सीख गए हैं कि नहीं। तो ये आप ज़रूर ध्यान दीजिए कि हमारा वीटी उन जांच पत्रों को अवश्य कराए, क्योंकि इसका असेसमेंट, मूल्यांकन बहुत जल्दी ही होगा, जो कि केंद्र की तरफ से आयोजित होता है। राज्य साक्षरता मिशन प्राधिकरण उसको आयोजित करता है, बाकायदा एक प्रश्न पत्र बनकर आता है, उसमें हमारे शिक्षार्थी उसको लिखते हैं। सामान्य अंक ज्ञान, अक्षर ज्ञान, शब्दों को पहचानना, मिलाना, जो कि हमारे अभ्यास में दिया गया है, उसी तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो उसका अभ्यास उनको बहुत अच्छे से होना चाहिए। बार बार यदि जांच पत्रों को वो करते हैं तो निश्चित रूप से वो आ, हम भी देख पाएंगे कि वो कितना पढ़ना लिखना सीख गए हैं और आप भी उसको समझ पाएंगे कि कितने अच्छे से वो कर पा रहे हैं। और यही बहुत चीज़ें हैं कक्षा संचालन के समय हमें जो ध्यान रखनी है। उनके बैठने का स्थान अच्छा हो, साफ सुथरा होना चाहिए, पानी की व्यवस्था हो जो कि हमें समुदाय से ही मिल सकती है। किसी के हम यदि घर में आयोजन कर रहे हैं कक्षा का तो उसमें कोई भी हमें पानी पिला सकता है यदि आवश्यक है तो, और स्थान की भी हमें दे सकता है, हमें दरी बिछाने की, चटाई बिछाने की जगह भी दी जा सकती है। तो हमें अपने समुदाय का भी इसमें सहयोग करना है। और बहुत ही आवश्यक है कि हमारा जो स्वयंसेवी शिक्षक है उसके उसको प्रोत्साहित करना है, उसको भी हाईली मोटिवेट हमें करना है, शिक्षार्थी को भी करना है और हमें अपने वीटी को भी करना है, क्योंकि वो निःशुल्क सेवा दे रहा है, वो शिक्षा का महादान कर रहा है। इस तरह के उदाहरण, इस तरह के अनुभवों को हम बातों को प्रयोग करके उसको प्रोत्साहित कर सकते हैं और हमारा कार्यक्रम इसमें अच्छे से संचालित हो सकता है। कक्षा संचालन में इन सभी बातों को ध्यान में रखेंगे और इसी चीज को हमें केंद्र में रखना है। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी बात समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद मैडम आपका। और जी शिक्षार्थियों की निरंतरता हेतु नवाचारी गतिविधियों के लिए अब मैं बुलाना चाहूँगी शिक्षा सलाहकार सत्यराज अय्यर सर को कि वो हमें नवाचारी गतिविधियों के बारे में बताएं।
आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार। मेरा नाम सत्यराज अय्यर है, मैं वरिष्ठ शिक्षा सलाहकार हूँ केपीएमजी से। आ, आज जो चर्चा का विषय है आ, बहुत ही अनूठा है एवं आज जिस विषय के लिए हम जुड़े हैं उस पर ज़्यादा विलंब करे बिना हम शुरू कर देते हैं। तो जैसा आप जानते हैं, आज डिस्ट्रिक्ट सेंटर फॉर लिटरेसी इसके सुचारू रूप से संचालन होने हेतु हम क्या-क्या नवाचार गतिविधियों को अपना सकते हैं एवं किस प्रकार से हम अपने पढ़ने लिखने तरीके को और बेहतर अनुभव दे सकते हैं अपने विद्यार्थियों के लिए, इस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जितने भी हमारे प्रौढ़ अशिक्षित लोग हैं उनको मैं प्रौढ़ अशिक्षित नहीं कहना चाहूँगा, बल्कि उनको विद्यार्थी कहना चाहूँगा। तो जब मैं विद्यार्थी कहूँगा तो आप समझ जाएंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ। जो डिस्ट्रिक्ट सेंटर फॉर लिटरेसी हमारे राज्य में बनने जा रहे हैं उसमें अनेकों प्रयास होना है। काफ़ी समय से इस पर अनेक कार्यक्रम भी चल रहे हैं पढ़ना लिखना अभियान के तहत, और इसके अलावा राज्य साक्षरता मिशन प्राधिकरण से भी बहुत सारे जिला एवं राज्य स्तर पर लगातार वेबिनार्स भी होते जा रहे हैं। कोविड से पहले, कोविड के बाद और कोविड के दौरान तीनों स्तर पर अनेकों प्रकार के कार्यक्रम हुए हैं। आज इस एक छोटे से प्रेजेंटेशन में मैं ये डिस्कस करना चाहूँगा कि किस प्रकार से हम नवाचार गतिविधियों के माध्यम से पढ़ना लिखना को और बेहतर बना सकते हैं। तो सबसे पहला मेरा प्रश्न ये है कि नवाचार से आप क्या समझते हैं? क्योंकि हम वेबेक्स से जुड़े हैं तो मैं चाहूँगा कि आप अपना जवाब यूट्यूब चैट बॉक्स या फिर वेबेक्स के माध्यम से भी दे सकते हैं। आपके अनुसार नवाचार क्या है, ये आप सोचिए और चैट बॉक्स में उत्तर दीजिए। जितना मैं समझता हूँ, नवाचार एक ऐसी प्रक्रिया है जहां पर आप कुछ नया करने का तो सोचते ही हैं, परंतु आप जो कुछ कार्य कर रहे हैं उसे थोड़े अलग तरीके से भी करने का भी एक लक्ष्य रखते हैं। अब नवाचार करना कितना जरूरी है? क्या हर चीज में नवाचार नवाचार करना चाहिए, या और नवाचार क्या सभी के लिए संभव है, या नवा, नवाचार के बिना भी हम अपने कार्य को आगे बढ़ा सकते हैं? ये एक बुनियादी सवाल है जो हमेशा रहते हैं, और कई लोग ऐसे भी होते हैं जो नवाचार से थोड़ा दूर ही रहते हैं कि नवाचार नहीं करना, जो चल रहा है वैसे ही चलने दें, ऐसे लोग भी रहते हैं। तो नवाचार किस स्तर तक करना चाहिए और किस प्रकार से हमको करना चाहिए, इस पर हम दस मिनट बात करेंगे। आ, सबसे पहला मैं ये बोलना चाहूंगा कि नवाचार का सबसे पहला सिद्धांत है कि आप जो समस्या है उसको सबसे पहले पहचानिए। नवाचार में समस्या पहचानना एक ऐसी क्वालिटी है, गुणवत्ता है जो एक एंटरप्रेन्योर के माइंडसेट के हिसाब से होता है। आप लोग समझते होंगे एंटरप्रेन्योर क्या है। एंटरप्रेन्योर बेसिकली एक बिजनेसमैन जैसा होता है जो जिसका लक्ष्य ये होता है कि वो अपने आसपास, अपने वातावरण में सबसे बड़ी समस्या को ढूंढे और सबसे चीपेस्ट, सबसे सिंपलेस्ट और सबसे आसान सोल्यूशन उस पर लगा दे। ये होता है एंटरप्रेन्योर माइंडसेट। तो जब हम डीसीएल की बात कर रहे हैं तो जितने भी हमारे शिक्षक होंगे, शिक्षक साथी होंगे और हमारे साथ फील्ड लेवल पे जो लोग जुड़ेंगे, वो लोग नवाचार कैसे कर पाएंगे? वो जब भी आप हर स्तर पर आप कार्य करेंगे आपको कहीं ना कहीं चुनौतियों का सामना करना ही पड़ेगा। ऐसे स्थिति में क्या चुनौतियों से हमें हार मानना है या उस चुनौती को आगे किस प्रकार से हम उसका सोल्यूशन बना सकते हैं और उसे उसे एक ऐसा मील का पत्थर बना दें कि जहां से कुछ बड़ा कर सके, उस सोच को परिवर्तित करना है। तो यही है नवाचार बेसिकली। कुछ ऐसे बेसिक सिद्धांत है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, क्योंकि नवाचार एक ऐसा फील्ड है जो मैं आपको नहीं बता सकता कि आपको ये करना है या फिर वो करना है, ये नवाचार आपको स्वयं करना है। आपको अपने स्तर पर सबसे पहले समस्या को आइडेंटिफाई करनी है और उसके अनुसार आपको सोल्यूशन लगाना है। जरूरी नहीं है कि एक सोल्यूशन हर जगह पे काम आ जाए और जरूरी ये भी नहीं है कि एक सोल्यूशन जो है वो सिर्फ छोटी हो, उसको बड़े स्तर तक भी लेके आया जा सकता है। तो सबसे पहला, जैसे डीसीएल में जितने हमारे शिक्षक सारथी हैं, जितने भी हमारे साथ आगे बढ़ करके जितने एक्सपर्ट्स जुड़ेंगे, तो उनकी जो ट्रेनिंग होगी और वो जो ट्रेनिंग करेंगे फील्ड लेवल पे, तो सबसे एक अहम और सबसे एक जरूरी क्वालिटी जो रहेगी वो है क्यूरियोसिटी, यानी कि जो हमारे ट्रेनर्स रहेंगे उनके अंदर आप किस प्रकार से एक क्यूरियोसिटी पैदा कर सकते हैं या फिर जिज्ञासा पैदा कर सकते हैं। अब जिज्ञासा क्यों पैदा करना है ये शायद इस पर मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि ये बहुत ही स्वाभाविक है, क्योंकि हम मनुष्य बेसिकली बचपन से ही जिज्ञासी प्राणी है। आपको सभी को पता ही होगा कि लियोनार्डो दा विंची के टाइम से ही हम लोगों ने ये खोज पे हम लग गए थे कि हमारे आसपास की चीज़ किस प्रकार से चलती है और कैसे हम उसको अपने समझ को बेहतर बना सकते हैं, और वहीं से नवाचार का शुरुआत भी उससे पहले भी हुआ। तो इसी इसी तरीके से आप आप जैसे देखिए कि कोविड के दौरान एक समस्या हमारे शिक्षकों को रही थी कि वो कैसे ऑनलाइन के माध्यम से पढ़ाएं, क्योंकि सभी के पास आईपैड या फिर डिजिटल सामग्री की उपलब्धता नहीं थी, तो इस कारण से कैसे लर्निंग को ऑनलाइन मोड पर ले जाएं, एवं जो जैसे जैसे मान लीजिए कि हायर क्लासेस के जो सब्जेक्ट्स होते हैं, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, उस प्रकार के सब्जेक्ट्स को कैसे बच्चों तक रख पाएं। आप देख पाएंगे स्क्रीन पर एक टीचर है जिन्होंने फ्रिज का एक ट्रे निकाल करके दो डब्बों के ऊपर रख दिया और उसे अपना जुगाड़ पैड बना दिया। तो बहुत ही सिंपल सोल्यूशन था, बट किसी को ये सोचना पड़ा कि जो समस्या रही कि ऑनलाइन में आप नहीं पढ़ा सकते, तो उसको सबसे चीपेस्ट और सबसे सिंपलेस्ट सोल्यूशन क्या बन सकता है, तो इन्होंने वो किया और इसीलिए वो बहुत बड़ा एक आइडिया काफी राज्यों में प्रशंसनीय रहा। हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में बहुत सारे शिक्षकों ने इस प्रकार के प्रयोग किए। उसी प्रकार से दूसरा मुद्दा है क्रियाशीलता, यानी कि प्लेफुलनेस। अक्सर हम बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जो खेल खेल में सीख जाते हैं, जो आप बड़े बड़े किताबों से नहीं सीख सकेंगे। तो इसलिए हमें बहुत जरूरी है कि अपने जो विद्यार्थी हैं और शिक्षार्थी हैं, इन सभी को सिर्फ किताबी ज्ञान से ना बांधे, बल्कि उनको कुछ ऐसे गतिविधियों से भी जोड़ के रखें जहां पर खेल का वातावरण हो और वो बहुत कुछ खेल के माध्यम से भी सीख पाए। ये आप एक छोटा सा इमेज देख पाएंगे, ये कोविड के दौरान ही आप लोगों ने सभी देखा होगा कि नॉर्मली आम कार्य को किस प्रकार से सुचारू रूप से जारी रख सकते हैं, इस पर एक चुनौती थी। तो एक दूध वाले की फोटो है जो मैं दिखा रहा हूँ आपको, इसने किस प्रकार से इसका एक जुगाड़ लगाया, राइट। अभी आ, ये पिक्चर दिखाने का तात्पर्य है कि आपके स्तर पर भी इस प्रकार के अलग अलग प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, बट आप कैसे उन समस्याओं को अपने तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अगला बिंदु है इंट्यूशन यानी कि अंतःप्रज्ञा। कई बार क्या होता है कि हम इनोवेशन यानी कि नवाचार बनाने के चक्कर में कॉमन सेंस को भूल जाते हैं। तो इसलिए नवाचार को बनाते वक्त हमें अपने कॉमन सेंस को भी साथ में रखना है। एक छोटा सा उदाहरण ये है कि नॉर्मली आपने केचप का बॉटल यूज़ किया होगा। केचप जब आप यूज़ करते हैं, अंत यानी कि जब खत्म होते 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 वो चिपक जाता है और जब आप उसे निकालने की कोशिश करते हैं, पीठ थपथपाते हैं बॉटल को और तब जाके मुश्किल से निकल पाता है। तो किसी ने सोचा कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए, तो सोल्यूशन बहुत ही सिंपल था। उन्होंने बॉटल को पलट दिया और ढक्कन नीचे लगा दिया। तो क्या हुआ कि गुरुत्वाकर्षण की वजह से हमेशा केचप नीचे ही रहता था। तो ये कुछ ऐसे कॉमन सेंस है जो जिसके इस्तेमाल से आ, कुछ प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया गया। कोलैबोरेशन यानी कि सहयोगिता। अभी कुछ देर पहले मनीषा मैडम ने बताया कि किस प्रकार से आप सामाजिक सहयोगिता के माध्यम से अपने आ, जो डीसीएल के द्वारा आप अपनी कक्षाएँ लेंगे वहाँ पर और बेहतर बना सकते हैं। तो ये बहुत ही जरूरी है कि आप अपने समुदाय को साथ लेकर के चलें। कई बार हो सकता है कि आप बड़े पद पर हो लेकिन आपसे नीचे के लोग आपको कुछ नया चीज सिखा दें, तो इसलिए उनके साथ खुल करके, उनके साथ मिल करके आप लगातार चर्चा में जुड़े, उनसे नए नए आइडियाज विचार साझा करें। एक छोटा सा एग्जाम्पल ये है कि जब मेरे पास एक एप्पल और एक बल्ब है, मेरे पास एक एप्पल है, आपके पास एक बल्ब है, तो उसे मैं एक्सचेंज कर लूंगा, मेरे पास बल्ब आ जाएगा, आपके पास एप्पल आ जाएगा, राइट। लेकिन अगर मैं हम दोनों के पास अलग आइडियाज हैं तो मेरे पास और आपके पास दोनों के पास दो नए आइडियाज आ जाएंगे। इसलिए जरूरी है कि नवाचार गतिविधियों में जब हम जुड़ते हैं तो कुछ ऐसे प्रयोगों को भी इस्तेमाल करें। अगला मैं आपको दिखा रहा हूं जो कि है किस प्रकार से हम अपने आसपास के उपलब्ध सामग्री के इस्तेमाल से कुछ सिंपल सॉल्यूशंस बना सकते हैं। तो ये मैं आपके सामने एक छोटा सा प्लिकर कार्ड दिखा रहा हूँ। बेसिकली ये प्लिकर कार्ड क्या चीज़ है? प्लिकर कार्ड एक ऐसा ऑफलाइन सोल्यूशन है जो कि फ्रीली अवेलेबल है, आप ऑनलाइन से डाउनलोड कर सकते हैं। अक्सर ग्राम स्तर पर यह समस्या रहती है कि सभी के पास मोबाइल फोन्स नहीं रहते हैं और इस वजह से बहुत सारे डिजिटल एक्टिविटीज आप नहीं कर पाते हैं। तो इसका एक सिंपल सोल्यूशन ये है कि आप इस प्रकार से कुछ कार्डबोर्ड के कटआउट्स प्रिंट कर सकते हैं और जब आप अपने विद्यार्थियों का आकलन कर रहे हैं, जब आपके प्रौढ़ विद्यार्थी हैं उनको आप सिखा रहे हैं और उनका आप ज्ञान लेना चाह रहे हैं कोविड और इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, तो इस प्रकार से उनको कार्ड्स दे सकते हैं। और एक छोटा सा एप्लीकेशन है जो प्लिकर्स करके है जो फ्रीली अवेलेबल है। इसके अलावा एनआईसी में भी प्लिकर्स का एक एप्लीकेशन जिसको निकलर्स करके कह रहे हैं, उन्होंने भी ये डेवलप किया है। तो अधिक जानकारी अगर आपको इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना है जो कि फ्रीली अवेलेबल है तो वो भी आप कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा एक अहम चीज़ है जो नवाचार करते वक्त हम सभी को ध्यान में रखना चाहिए, वो है साहस के साथ काम करना। अक्सर यह होता है कि जब हम कुछ नवाचार गतिविधि में जुड़ते हैं तो हमें अक्सर यह लगता है कि अगर हमने कुछ ऐसा कर दिया तो लोग हमारा मजाक उड़ाएंगे, या फिर मान लीजिए कि शायद हम हँसी के पात्र बन जाएँगे, तो उसमें क्या करें। तो ये एक ऐसी क्वालिटी है जो हमें बना करके रखनी है। उदाहरण के तौर पे मैं बता रहा हूँ, जैसे गाँव में ये असली वाक्य है जहाँ पर स्टूडेंट्स, बच्चों के पास डेस्क और बेंच नहीं थे, तो वहाँ पर किसी ने सोचा कि क्यों ना हम लो कॉस्ट सोल्यूशन डेस्क और बेंच बनाएँ, और जो लो कॉस्ट सोल्यूशन डेस्क और बेंच बने वो आप मानेंगे नहीं, बल्कि वो एक कार्डबोर्ड बॉक्स से बना। मैं आठ रुपए के इस कार्डबोर्ड बॉक्स से वो बैग भी बन पाया, डेस्क भी बन पाया, चेयर भी बन पाया। ये तीनों एक साथ एक एक एंटरप्रेन्योर ने बनाया। तो इस प्रकार से प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करके सॉल्यूशंस में तब्दील करना एक अलग ही क्वालिटी है जो हम सभी में हमको लानी पड़ेगी। अगला मुद्दा है जुगाड़ भी नवाचार ही है। तो जैसा आप जानते हैं कि आ, सभी को जुगाड़ करना बहुत ही पसंद है। In fact part time hobby भी काफी लोगों की जुगाड़ ही होती है। तो जुगाड़ को आप शिक्षा के क्षेत्र में कैसे बाँध सकते हैं, बहुत ही जरूरी चीज है। कई बार हमारे पास सामग्री नहीं होती है, हम उतना व्यय खर्च नहीं कर सकते हैं, या फिर हमारे पास उतने मैन पावर यानी कि लोगों की टीम नहीं हो सकती है, तो उस समय हम लोग क्या करें? तो उस समय हमें एक तो कोलैबोरेट करना पड़ेगा, दूसरा हमें एक्सचेंज करना पड़ेगा, तीसरा हमारे पास जो रिसोर्सेस है उनको हम मैक्सिमम यूटिलाइज कैसे कर सकते हैं, अधिक से अधिक उससे फायदा कितना निकाल सकते हैं, ये हमें देखना पड़ेगा। तो एक छोटा सा उदाहरण मैं आपके सामने और प्रस्तुत करना चाहूँगा। जैसे आप देखेंगे कि स्क्रीन पर एक कन्वेयर बेल्ट है जो कि फैक्ट्री में लगा रहता है। तो एक प्रॉब्लम ये हुआ कि जब कन्वेयर बेल्ट में सामान, एक सोप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी, जब वहाँ पर वो लोग सोप को मैन्युफैक्चर कर रहे थे, तो एक कॉमन समस्या निकल के आ रही थी कि जब कन्वेयर बेल्ट से बॉक्सेस निकलते थे तो लगभग नाइन्टी फाइव परसेंटेज बॉक्सेस में सोप्स रहती थी, लेकिन फाइव परसेंटेज बॉक्स में सोप्स नहीं रहती थी। तो इस समस्या को कैसे सॉल्व करें? तो इस समस्या को सॉल्व करने के लिए बड़े-बड़े जापान से, यूएस से, ऑस्ट्रेलिया से काफी सारे साइंटिस्ट को बुलाया, उन्होंने लेजर का मशीन लगाया, एक्सरे स्कैनिंग लगाया, बहुत कुछ किया, लेकिन फिर भी रिजल्ट सिर्फ 91% बढ़ पाए, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ पाए। लेकिन वहां पर कोई एक इंटर्न काम करता था और उसने बोला कि भैया इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है, लाखों करोड़ों रुपए आप खर्च कर रहे हैं, सिंपल सोल्यूशन है, कन्वेयर बेल्ट से जब बॉक्स निकलता है तो बॉक्स के आगे हम एक छोटा सा पंखा लगा देते हैं, जैसा आप देख रहे हैं पेडेस्टल फैन फिक्स कर दिया और जो खाली बॉक्सेस थे ऑटोमेटिकली उड़ गए। तो इस प्रकार से कुछ सिंपल सॉल्यूशंस हैं जो हम आसपास होते हुए भी नजरअंदाज कर देते हैं, जो हम अपने आम तौर की जिंदगी पर अपना सकते हैं। तो इस प्रकार के ऐसे बहुत सारे सॉल्यूशंस हैं, मैं ज़्यादा समय नहीं लूंगा क्योंकि हमारे पास समय की भी सीमा है। आ, मैं सीधा आता हूँ हमारे इस मुख्य प्रेजेंटेशन के ऊपर जिस पर हमें आज चर्चा करनी थी कि नवाचार जो हम कर रहे हैं वो डीसीएल के माध्यम से हम कैसे कर सकते हैं। तो जैसा आप जानते हैं कि डीसीएल के माध्यम से हम तीन स्तर पर नवाचार को देख रहे हैं। सबसे पहला स्तर है तकनीकी नवाचार, यानी कि जितने भी आपके लिए एप्लीकेशंस बनाए गए हैं, डिजिटल सॉल्यूशंस बनाए गए हैं, सॉल्यूशंस तो अवेलेबल है, लेकिन इन सॉल्यूशंस को आप कितना उपयोग करते हैं एवं उन सॉल्यूशंस के उपयोग से आपके जो ऑडियंस है उनको उससे कितना लाभ मिलता है, इसको लगातार आपको देखना है, मॉनिटरिंग करना है, ये बहुत ही जरूरी है। वरना सॉल्यूशंस तो मिलते जाएंगे लेकिन यूज करने वाला कोई नहीं रहेगा तो भी वो आ, किसी काम के नहीं रहेगा। दूसरा है सेवा से नवाचार। सेवा से नवाचार का मतलब ये हुआ कि जितने भी आपके शिक्षक हैं, शिक्षक सारथी हैं, विद्यार्थी हैं, इन तक जब आप अपना कम्युनिकेशन यानी कि अपना संचार अब आप पहुंचाएंगे, तब वहां पर आप किस प्रकार से नवाचार कर पाएंगे। मान लीजिए कि कई जगहों पर इंटरनेट की अवेलेबिलिटी नहीं है, तो हो सकता है कि आप कुछ ऐसे प्रिंटेड मटेरियल ले लें या फिर आप दीवारों का इस्तेमाल कर लें, और ऐसे बहुत सारी चीज़ों को आप इस्तेमाल करके अपने सेवा में नवाचार प्रयोग कर सकते हैं। शिक्षक के व्यवहार में नवाचार ये सबसे जरूरी चीज़ है, क्योंकि लगातार आपके जितने भी अभ्यर्थी लोग रहेंगे उनको आपको लगातार प्रोत्साहन देना है। जितना ज़्यादा आप प्रोत्साहन करेंगे उतना ही ज़्यादा लोग आपके साथ जुड़ेंगे। आ, कुछ डिजिटल माध्यमों के सदुपयोग के बारे में बताना चाहूँगा। जितने जगह पर डिजिटल उपकरण मौजूद हैं एवं इंटरनेट की फैसिलिटी वहाँ पर मौजूद है, वहाँ पर कुछ ऐसे एप्लीकेशंस भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। एक एप्लीकेशंस जो मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि हमें लिखना और पढ़ना ये दोनों चीज़ का अंतर है। तो लिखने से संबंधित एक एप्लीकेशन है, ओपन सोर्स एप्लीकेशन है जिसे हम यूज़ करते हैं, वो है ये आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ मैं। ये Hindi alphabet, Hindi letter writing जो कि फ्रीली अवेलेबल है। इसमें बेसिकली आप बिना कागज़ या बिना आ, किसी भी उपकरण के आ, मतलब फिजिकल उपकरण के अपने मोबाइल के अंदर ही प्रैक्टिस कर सकते हैं, एवं उसमें आपने सही लिखा है नहीं लिखा है आपको वहां पर सीधा दिख जाएगा। दूसरा है पढ़ने पढ़ने आ, पढ़ने का अभ्यास करने के लिए एक और एप्लीकेशन है जो कि गूगल का बोलो ऐप है, जिसमें आप जैसे पढ़ते हैं तो पढ़ते पढ़ते आपको फोन पर दिख जाता है कि आप सही पढ़ रहे हैं गलत पढ़ रहे हैं। अगर आप गलत पढ़ रहे हैं तो सही उच्चारण भी आपको वहां पे बता दिया जाता है, और यदि आप सही पढ़ रहे हैं तो आपको कुछ स्टार्स मिलते हैं। तो इस प्रकार के बहुत सारे एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं जिसके लिस्ट मैं आपको इस प्रेजेंटेशन में शेयर कर रहा हूँ। If possible मैं प्रेजेंटेशन में आपको शेयर कर दूंगा। ऑफलाइन माध्यमों का सदुपयोग, काफ़ी जगहों पर यह भी इशू रहेगा कि मोबाइल इंटरनेट नहीं है, तो कुछ ऐसे गेम्स के साथ आप आ, आ, प्रयोग कर सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल लूडो है, मनी गेम है। तो ये लूडो और मनी गेम को सिर्फ खेल के साथ ही ना जोड़ें बल्कि पढ़ने लिखने के साथ कुछ जोड़ सकते हैं। जैसे उड़ीसा में एक प्रयोग किया गया, जैसा आप स्क्रीन पर देख पाएंगे कि लूडो को किस प्रकार से अल्फाबेट सिखाने के लिए इस्तेमाल किया गया, तो ऐसा भी आप कर सकते हैं। और ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो लगातार हम जुड़ करके डीसीएल के जो प्रोसेस है उसमें इम्प्रोवाइजेशन कर सकते हैं और प्रोसेस जो हमारा डिलीवरी मॉडल है उसको हम बेहतर बना सकते हैं। तो इसी के साथ मैं अपना प्रेजेंटेशन खत्म करता हूं, और आपके अगर कुछ प्रश्न हैं, सुझाव हैं, तो आप लगातार हमारे साथ उसे साझा कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। और नवाचारी गतिविधियां हमारे अंदर से ही आनी चाहिए और नवाचारी गतिविधियों के लिए साहस की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। आगे के सत्र के लिए मैं बुलाना चाहूँगी नेहा शुक्ला जी को, जो हमें सीहा जो हमें C G P L A app और C G school dot in portal के बारे में जानकारी देंगी।
धन्यवाद निधि मैम। आप सभी को नमस्कार।
स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा निर्मित C G school dot in portal से आप सभी परिचित होंगे। पढ़ना लिखना अभियान से संबंधित इस पोर्टल में क्या क्या सुविधाएँ प्रदान की गई हैं आ, उनके बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहूँगी। आ, ये सी जी स्कूल पोर्टल है। आ, इसमें हमने पढ़ना लिखना अभियान से संबंधित क्या क्या सुविधाएँ दी हैं उनके बारे में जानते हैं। जिले और ब्लॉक में हमने ये सुविधाएँ प्राप्त की प्रदान की हैं। जो लॉगिन है, लॉगिन करना तो आप सभी जानते होंगे, आप लोग की जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड है उससे आप लॉगिन करेंगे।
चलाना है प्रोसेस में।
जी,
एक ऐप के बारे में बता दो।
इसमें हाँ, पोर्टल में सीजी पढ़ना लिखना अभियान के अंतर्गत हमने फ़ोटो अपलोडिंग की सुविधा दी गई है, जिससे हम डेली हम मॉनिटर करते हैं यहाँ से कितनी फ़ोटो अपलोड हुई है, कैसी फ़ोटो अपलोड हुई है। और उसका जो सर ने बताया था, प्रशांत सर ने स्टार्टिंग में, इस तरह का रिपोर्ट तैयार किया जाता है कार्यालय में, कितने प्रतिशत फ़ोटो अपलोड की गई है। आ, ये डीओ लॉगिन के कार्य हैं। शिक्षार्थी डिलीट कर सकते हैं, जिलेवार जाति अनुसार शिक्षार्थियों की रिपोर्ट है, जिलेवार आयु अनुसार शिक्षार्थियों की रिपोर्ट है, पुस्तक वितरण फोटो अपलोड करें, सुधार करें, इस तरह की।
आगे नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट।
बीओ लॉगिन में भी सेम यही विकल्प दिया गया है। ये रिपोर्ट हम डेली ग्रुप, सभी ग्रुप में हम शेयर करते हैं। नेक्स्ट। हाँ, पढ़ना लिखना अभियान ये कार्यक्रम के क्रियान्वयन हेतु हमने ये C G P L A app का निर्माण किया है। ये गूगल प्ले स्टोर में जो ये लिंक दिया गया है उसमें जाकर आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। नेक्स्ट। इस ऐप में हमने फ़ोटो अपलोडिंग की सुविधा भी दी है शिक्षार्थियों और स्वयंसेवी शिक्षकों की अपनी पुस्तिका के साथ, और उसके साथ हमने जो आखर झापी जो बुनियादी साक्षरता प्रवेशिका है उसके 24 पार्टों के भी वीडियोस हमने बनाकर इसमें डाले हैं, सामग्री डाली गई है। ये लॉगिन करने की प्रक्रिया है, किस तरह आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। नेक्स्ट। और जिस तरह पिछले कार्यक्रम में भी मैंने ये बताया था कि किस तरह से आपको फ़ोटो अपलोड करनी है, अब हमने इसमें एक नई चीज़ भी जोड़ दी गई है कि आप फ़ोटो फ़ोन की गैलरी से भी चयन करके फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट। आ, ये सिंक जब फ़ोटो अपलोड या कोई भी विषय वस्तु सामग्री इस ऐप में डाली जाती है हमारी तरफ से, तो आपको सिंक करना पड़ेगा इस ऐप को। तो सिंक करने के लिए ये पांच विकल्प दिए गए हैं। तो डाउनलोड, जो हम यहाँ से सामग्री ऐप में प्रदान करेंगे उसे आपको डाउनलोड करना है, उसके लिए आप पहला और दूसरा विकल्प चयन करेंगे। और जो वहाँ से आप फ़ोटो अपलोड कर रहे हैं उसके लिए ये तीन विकल्प दिए हैं, आप उसे चयन करके अपलोड करेंगे। नेक्स्ट, हमने एक यूट्यूब चैनल भी बनाया है एस एल एम सी जी करके, जिसमें 24 पार्टों के वीडियोस भी हैं और जितने भी उन्मुखीकरण हुए हैं अभी तक उन सभी के लाइव वीडियोस भी इसमें हैं और प्रशिक्षण सामग्री भी है जो स्वयंसेवी शिक्षकों के लिए बनाई गई हैं। तो आप इस यूट्यूब चैनल में जाकर इसे सब्सक्राइब करें, जो सब्सक्राइब का वहाँ पर लिखा हुआ है उसे आप क्लिक करके, और आने वाले समय में हम जितनी भी सामग्री डालेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन उसके द्वारा मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद नेहा मैडम। और C G P L A app, C G school dot in और यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी चीज़ों को पी एल ए की जो जानकारी है, पाठों की जानकारी है, वो आप उसमें जाकर देख सकते हैं। आगे के सत्र के लिए मैं बुलाना चाहूँगी जी एस सी एल की प्रकोष्ठ प्रभारी श्रीमती प्रीति सिंह मैडम को।
सकते हैं। अभी के जितने भी सरकारी योजनाएँ हैं वो आसानी से पोर्टल पढ़ना लिखना सीख जाएँगे तो सारे अब सारी योजनाओं को आसानी से समझ सकते हैं। चाहे वो किसान न्याय योजना हो, चाहे वो नरवा गरुवा घुरवा बारी हो, चाहे वो अभी एक नया चला है महतारी दुलार योजना, जिसमें हम कोविड पेशेंट से जिनके माँ बाप गुजर गए उन बच्चों को हम फ्री में शिक्षा दे रहे हैं। इस तरह की बहुत सारी योजनाएँ टीका ऐप पे वो रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो पढ़ने लिखने के उनके बहुत सारे फ़ायदे हैं। वो पढ़ लिख जाएँगे तो मोबाइल जैसी छोटी सी चीज़ जैसे है वो आपको लाखों लोगों से जोड़ती है। इस मोबाइल के माध्यम से आप लाखों लोगों से जुड़ते हो, लाखों लोगों तक आपकी पहचान एक बन सकती है। आपके पास जो टैलेंट है, आपका जो हुनर है, वो हम एक प्लेटफॉर्म पे, एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप क्रिएट करके वो हम तक पहुँचा सकते हैं। तो ये सारा अभियान इसी वजह से है कि आप आत्मनिर्भर बने, आपका जो टैलेंट है, आपका जो हुनर है, चाहे हमारे महिलाएँ जो छत्तीसगढ़ी व्यंजन बहुत अच्छे से बनाती हैं, उन पंद्रह बीस लोगों का समूह एक पोर्टल बना सकता है और उस पर अपने व्यंजन डाल सकते हैं और वो हम तक एक नई पहचान के रूप में सामने आ सकता है। जैसे कि और किसान नई नई तकनीकी जो आप खेती में करते हैं, जो यूज़ करते हैं, जो औज़ार बनाते हैं, उस तरह के भी आप प्लेटफॉर्म में वीडियोस बना के डाल सकते हैं। तो आपकी एक पहचान जो न सिर्फ छत्तीसगढ़ में बल्कि देश में होगी। और हमारी सिर्फ यही कामना है कि आप तक पहुंचकर, आप तक हम पहुंचकर, आपके साथ जुड़कर आपको एक नई पहचान दिला सकें। और कक्षा संचालन के बारे में मैं यही कहूँगी कि अगर हम उन्हीं के परिवेश में और उनकी भाषा में बात करें, क्योंकि जो हमारा ग्रामीण इलाका है, हम भी हम हम हिंदी बोलते हैं तो हमें हिंदी में हम कंफर्टेबल रहते हैं, तो हम चाहते हैं कि आप भी छत्तीसगढ़ी में उनसे बातचीत करें, उनके लोकगीत, उनके जो मुहावरे हैं उनको जैसे दो दो लाइन लिख के अगर ब्लैक बोर्ड पे लिख दें और उन अक्षरों को वर्णमाला बगल में दे दें कि इन अक्षरों को उससे पहचानें, तो वो बहुत अच्छे से उस क्योंकि उनका एक रोचक ढंग से हम उनके साथ एक पढ़ाई का माध्यम बन सकते हैं बातचीत के माध्यम से, और उन्हीं के परिवेश में, उन्हीं की भाषा में उनके साथ अगर हम जुड़ेंगे तो शायद वो ज़्यादा बेहतर ढंग से समझ पाएंगे। और इन्हीं कामनाओं के साथ धन्यवाद। मैं आगे हमारे साथ एस सी आर टी।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम आपका। और अब मैं बुलाना चाह निवेदन करती हूँ एससीईआरटी के additional director doctor Yogesh Shivhare sir से कि वो हमें डीसीएल और उसके बारे में बताएं।
आज के इस राज्य स्तरीय वेबिनार में आप सभी साथियों का स्वागत है। अभी आपको जो हमारा एससीएल है, स्टेट सेंटर फॉर लिटरेसी, इसके जो सदस्यगण हैं, इन्होंने आपको काफ़ी अलग-अलग मुद्दों पर आपको जानकारी दी है और मुझे लगता है कि आप आ, सारी बातों से अवगत हुए होंगे। मैं केवल आपसे ये आ, बताना चाहता हूँ, स्पेशली जो डीसीएल के लोग हैं और डीसीएल के प्रभारी मूलतः यद्यपि डीओस को जो है वो अध्यक्ष बनाया गया है फ़िलहाल, और इसके अलावा जो है मुख्य भूमिका में डाइट के प्राचार्यगण हैं। तो मुझे लगता है कि सबसे पहले तो आप लोगों को इस बात पर एक्सेप्टेंस करना चाहिए कि अब हमको एक जो नया क्षेत्र, कार्य क्षेत्र मिला हुआ है, प्रौढ़ों की शिक्षा करना, जो लोग विभिन्न कारणों से शिक्षा से वंचित हो गए हैं, ऐसे लोगों के शिक्षा के लिए आ, हमारे राज्य में S L M, S L M A काफ़ी दिनों से कार्यरत था और इसको एकेडमिक सपोर्ट देने के लिए S R G group centre हुआ करता था। S R C, S R C थे जो थर्ड पार्टी थे, किंतु भारत सरकार के द्वारा अब ये जो दायित्व है स्टेट लेवल पर एससीईआरटी को और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर डाइट्स को दिया गया है। तो जिस तरह के जो एकेडमिक सपोर्ट सब जो भी आगे होंगे वो एससीईआरटी और उस, उनकी जो अधीनस्थ संस्थाएँ हैं उनके माध्यम से होंगे। ये बात लगातार हो रही है तो मुझे लगता है कि आप सब लोगों को चीज़ें समझ में आ रही होगी। नई शिक्षा नीति में भी जब हम बात करें एनसीएफ की और एससीएफ की, तो इस बार चार तरह के जो है वो एससीएफ और एनसीएफ बनने। उसमें एक एससीएफ, जो चार एनसीएफ है उसमें मुझे लगता है कि ये भी आपका वेबिनार से क्षमता संवर्धन किया गया है कि जो एससीएफ हैं अभी जो फ़िलहाल राज्य में कल ही एक वेबिनार हुआ था, उसमें SCF school education, SCF teacher education, SCF ECC और एससीएफ एई है एडल्ट एजुकेशन। तो ये जो एडल्ट एजुकेशन है ये लिंक होगा इन्हीं सब गतिविधियों से। और जिस तरह से अभी तक हमारी जिम्मेदारी विद्यालयीन बच्चों को और डाइट की जिम्मेदारी तो स्पेशली प्रारंभिक शिक्षा को लेकर थी, कक्षा से एक से लेकर आठ तक आप उन शिक्षकों के को प्रशिक्षण देते थे, उनके लिए जो है मॉड्यूल्स तैयार करते थे और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आप एक साल भर का ए डब्ल्यू बी बनाया करते थे। बिल्कुल यही काम आपको अब प्रौढ़ लोगों के लिए भी करना है। डीसीएल में भी यही काम होना है कि आप किस तरह से उनको प्रशिक्षण देंगे, स्थानीय स्तर पर जो है आप आपके मॉड्यूल भी तैयार होंगे, आप प्रशिक्षक जो शिक्षक हैं उनको प्रशिक्षक के रूप में, रिसोर्स पर्सन के रूप में आइडेंटिफाई करेंगे, उनको प्रशिक्षण देंगे। इसके अलावा जो एडल्ट एजुकेशन का काम है वो बहुत सारा काम स्वयंसेवी तरीके से होता है। तो आपको इस वाले पोर्शन में, क्योंकि हमारा जो काम होता है हम शिक्षकों के माध्यम से करते हैं तो हमारे बजट्स वगैरह काफ़ी होते हैं, पर ये जो भारत सरकार का ये वाला जो हिस्सा है एडल्ट एजुकेशन का काम, इसमें ज़्यादातर काम आ, लोगों के सहयोग से आ, लिया जाता है। तो आपको शायद आ, इसमें ऐसे शिक्षक जो स्वप्रेरित होकर स्वयंसेवी के रूप में आरपीएस बनना चाहते हैं उनको भी आइडेंटिफाई करना चाहिए। आ, जैसा कि अभी तक के वर्कशॉप में आपको समझ में आया होगा कि शिक्षकों की तुलना में जो नियमित शिक्षक अध्यापन करते हैं उनकी तुलना में जो स्वयंसेवी आरपीएस होंगे वो शायद ज़्यादा जो है वो हम ये बोलें कि ज़्यादा प्रैक्टिकल हो, वो ज़्यादा व्यवहारिक हो, क्योंकि जो बच्चों का प्रशिक्षण होता है वो पूरी तरह पेडोगॉजी पर आधारित। किंतु जब आप आपने अभी कोर्स भी देखा होगा डीसीएल के बारे में, लगातार प्रशांत जी और उनकी टीम काम कर रही है, तो आपने ये देखा होगा कि हम व्यवहारिक प्रशिक्षणों की बात करते हैं कि एक ऐसा व्यक्ति जो शिक्षा दीक्षा से वंचित हो गया है, उसको हम जीवन के क्षेत्र में सफल होने के लिए कौन-कौन सी जो चीज़ें हैं, ऐसी कौन सी व्यवहारिक शिक्षा दें जिससे वो अपने जो दैनिक जीवन के काम है उसको आसानी के साथ कर सके। जो नई टेक्नोलॉजीज़ हैं, जो नई योजना है शासन की, या हर तरह से हम बात करें, यदि जैसे यात्रा की बात है तो जो डिफरेंट तरीके से यात्रा करते हैं, गांव के लोग भी जो है वो प्लेन से जा रहे हैं, ट्रेन से रिजर्वेशन कराने के बाद जाते हैं। पहले तो था कि चले गए कहीं पर भी सवार हो गए, अब शायद ऐसा नहीं है, उनको रिजर्वेशन कराने की ज़रूरत है। बैंक में नई नई तरह के अकाउंट्स खुल रहे हैं, शेयर बाज़ार की बात हो या और, और भी जो स्किल्स की बात है, उन सबको शिक्षित करने के लिए यदि आप उस तरह के लोगों की मदद लेंगे जो गांव में रहते हैं और वो किसी विशेष विधा में एक्सपर्ट हैं, वो यदि उस तरह के लोग आएंगे तो वो शायद आपको हमारे इन कक्षाओं में ज़्यादा सपोर्ट कर पाएंगे। तो अभी जैसे कि हम लगातार ये बात कर रहे हैं कि डीसीएल के रूप में हमारे जो डाइट्स हैं उनको एक नया काम और एक बृहद जिम्मेदारी मिली है। तो मुझे लगता है कि आप लोग आज का जो वेबिनार है उसमें बहुत सारे मुद्दों पर बात हुई है, उसको आपने मनन करना है, आपस में सब लोग सारे संकाय सदस्य बैठकर प्लान करना है। और जिस तरह से हम ए डब्ल्यू पी प्रारंभिक जो शिक्षकों के लिए बनाते हैं, कक्षा एक से आठ तक के शिक्षकों के लिए पेडोगॉजी की बात करते हैं, डिफरेंट मॉड्यूल बनाते हैं, उस तरह के जो मॉड्यूल्स हैं और ए डब्ल्यू पी है वो आपको आ, इस कार्यक्रम के लिए भी बनाने हैं। और ये करने के बाद मैं, मैं भी इनसे प्रशांत जी से बात कर रहा था तो इन्होंने मुझे बताया कि जिस तरह से आ, आपके पास डीओज होते हैं स्कूल के आ, समन्वय के लिए, स्कूल का प्रशासन देखते हैं और उसका अकादमिक पार्ट आप देखते हैं, उसी तरीके से आपके डिस्ट्रिक्ट में डीएलएम है, वो जो है जो प्रशासनिक व्यवस्थाएं हैं उनके माध्यम से होगी, जिसमें या तो जिला शिक्षा अधिकारी प्रभारी है अथवा डीपीओ जो है स्पेसिफिक रूप से है। तो आप जिस तरह से स्कूलों के लिए डीओ से समन्वय करते हैं, उसी तरह से इस कार्यक्रम के लिए आप डीएलएम से समन्वय करेंगे। और जैसा मुझे जानकारी दी गई है, ये समन्वय आप लोगों का जारी है, चूँकि आप लगातार बैठकों में बैठते हैं। तो मुझे लगता है कि जो सबसे बड़ा मुद्दा शायद है और होना भी चाहिए कि इस कार्यक्रम को लेकर आप लोगों की समझ और आप लोगों का एक्सेप्टेंस जो है वो अब प्रारंभ हो जाना चाहिए कि ये कार्यक्रम हमको करना है। अदरवाइज़ एक बहुत मन में बात होती है क्योंकि इतने सालों की हमने नौकरी कर ली और कभी भी साक्षरता का काम हमने नहीं किया क्योंकि उनके लिए अलग नहीं। तो निश्चित रूप से साक्षरता के कामों को करने वाले अलग लोग हैं, किंतु अकादमिक सपोर्ट करने की जिम्मेदारी अब एस सी और उनके अधीनस्थ संस्थाओं की है, जो ये काम प्रारंभ हो गया। और जैसा मैंने अभी कहा कि जब हम एस सी एफ बनाएंगे, स्टेट करिकुलम फ्रेमवर्क बनाएंगे, तो ये उसमें एक फ्रेमवर्क हमको एडल्ट एजुकेशन पर भी बनाना है, एई पर भी बनाना है। और जिस तरह से जो एस सी एफ बनने के पूर्व डी सी एफ बन, बनता है, डिस्ट्रिक्ट करिकुलम फ्रेमवर्क बनता है, तो वो फ्रेमवर्क आपको ज़िले में तैयार करना होगा, तो उसमें एक फ्रेमवर्क आपका एडल्ट एजुकेशन का भी है। तो मुझे लगता है कि आप सब लोग बहुत उत्साह के साथ इस कार्यक्रम में जुड़ रहे हैं और अभी जैसा कि आपको बताया गया होगा आपकी कक्षाएं लग रही है, तो जिस तरह से आप मोहल्ला क्लास में यदि आपके लोग जा रहे हैं, जैसा भी हमने तय किया है पूर्व में डाइट्स और उनके संकाय सदस्यों के साथ बात हुई है, डायरेक्टर सर की भी बात हुई है और ये कहा गया है कि आपको अब अपने जो संकाय सदस्य हैं उनको बच्चों की मोहल्ला क्लास को देखने के लिए भेजना चाहिए, मॉनिटरिंग के लिए निकलना चाहिए। तो जब आप उस मॉनिटरिंग के लिए जाएंगे तो साथ में आप जो साक्षरता की जो कक्षाएं लग रही है, साक्षरता मोहल्ला कक्षाएं भी लग रही है, जो आप ही लोगों के मदद से प्रारंभ हुई है, तो उन कक्षाओं का भी निरीक्षण करके उसकी रिपोर्ट्स जो है वो स्टेट के साथ और डीएलएम के साथ शेयर करनी चाहिए। तो मैं जो है आप लोगों को शुभकामनाएं देता हूं कि जो नया दायित्व हमको मिला है उसको पूरे उत्साह से आप लोग करें और इस जिस तरह से आपने शिक्षा और इस स्कूलों के लिए जो अकादमिक सपोर्ट देते हैं उसी तरह से आप इस कार्यक्रम के लिए भी अकादमिक सपोर्ट देने में सफल हों, ये मेरी शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे additional director S C R T doctor Yogesh Shivhare sir. आपको मालूम ही है कि शिवहरे सर का योगदान पूरी शिक्षा के लिए शुरू से बहुत महत्वपूर्ण रहा है। खास तौर पर प्रशासनिक क्षेत्र के अलावा सर की एकेडमिक रुचि बहुत ज़्यादा है, इसीलिए पढ़ई तुम्हार द्वार के समय से लेकर अब तक जितने भी एकेडमिक कार्यक्रम हुए हैं वो आ, अपने सचिव महोदय और डायरेक्टर सर के मार्गदर्शन में आपके कुशल नेतृत्व में बहुत अच्छे से संपादित हुए हैं। और सर समय निकालकर हर वेबिनार में जहां उनकी उपयोगिता रहती है उसमें पहुंचते ही हैं। बिल्कुल अपने बहुत महत्वपूर्ण जो समय है, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा एकेडमिक काम एस सी ई आर टी में हो रहा है, नित नए निर्देश शासन से मिलते हैं और उन्हें समय सीमा के भीतर पूर्ण करना होता है। ऐसे समय में पढ़ना लिखना अभियान के लिए जिला साक्षरता केंद्र यानी डिस्ट्रिक्ट सेंटर फॉर लिटरेसी के लिए समय आपने निकाला है। सर मैं दो मिनट का आपसे और समय चाहूँगा। कोई शंका समाधान हमारे जो डीसीएल के मेम्बरान हैं उनसे अनुरोध करूँगा मैं कि किसी की भी कोई शंका होगी, इस पूरे आज के एक दिवसीय वेबिनार हमारा पूर्ण हो चुका है और हम लोग अंतिम सोपान पर हैं और वो है शंका समाधान का, प्रश्न और उत्तर का। आ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहले आज का, के सत्र की शुरुआत हमारे डायरेक्टर जो एस सी ई आर टी के और एस एल एम ए के डायरेक्टर हैं, एस सी एल के अध्यक्ष हैं, उन्होंने इसकी शुरुआत की थी और समापन जो है वो हमारे एडिशनल डायरेक्टर सर के द्वारा हुई है, तो डॉक्टर योगेश शिवहरे सर के द्वारा। तो उद्घाटन और, और समापन सत्र हमारा हो चुका है। बीच में पढ़ना लिखना अभियान के बारे में आ, सर मैं यानी प्रशांत पांडे की ओर से ये जानकारी दी गई है परिचय, और उसके पश्चात कक्षा संचालन के लिए डॉक्टर मनीषा वत्स ने मोहल्ला साक्षरता कक्षा कैसे संचालित करें इसके बारे में बताया है। इसके पश्चात शिक्षार्थियों की निरंतरता के लिए जो नवाचारी गतिविधियां हैं वो किस प्रकार संचालित हो इसके बारे में जो हमारे शिक्षा सलाहकार हैं सत्यराज अय्यर ने बताया है सर। और इसके पश्चात फिर हमारा जो नया पीएलए ऐप बना है साक्षरता को लेकर, जो पूरे देश में पहली बार छत्तीसगढ़ राज्य है जिसने अलग से अपना ऐप बनाया है। निर्देश तो सभी को थे, लेकिन एससीएल के द्वारा जो ये ऐप बना है वो बहुत ही अच्छा है सर। और C G school dot in portal में जो व्यवस्था की गई है फोटो अपलोडिंग की, इसके बारे में नेहा शुक्ला जो हमारी कंसल्टेंट है उन्होंने बताया है। इसके पश्चात एससीएल की जो प्रकोष्ठ प्रभारी हैं श्रीमती प्रीति सिंह मैडम ने ओवरऑल हमारी क्या भूमिका रहेगी और किस तरीके से हम फील्ड में सफल हो पाएंगे इसके बारे में बताया। तो अब इन सारे सत्रों को लेकर यदि कोई शंका समाधान हो तो कृपया बताएं। और पूरा कोऑर्डिनेशन का काम हमारी निधि अग्रवाल जो कंसल्टेंट वो कर रही थी, तो मैं आपसे चाहूँगा कि कोई प्रश्न आप करें। बोलेंगे किसी भी ज़िले से कोई प्रश्न हो आज के सत्र में या कोई शंका समाधान हो तो एक दो मिनट का आपके पास वक्त हो, आप कर सकते हैं वेबएक्स के थ्रू। हाँ, माइक अनम्यूट कर लीजिए। वेबएक्स में जो लोग जुड़े हुए हैं वो माइक अनम्यूट करके बात कर सकते हैं। सभी जिलों को वेबएक्स का वो दिया गया है, आप माइक अनम्यूट कर सकते हैं और यहाँ से ऑप्शन खोल दिया गया है।
कोई जिले हैं?
हेलो।
हाँ बताइए।
हाँ, मैं धर्मजगह डाइट से प्रिंसिपल बोल रही हूँ।
हाँ हाँ बोलिए।
नमस्कार सर।
हाँ
हाँ नमस्कार मैडम।
हाँ सर, वो यूट्यूब में जो लिंक खोलना है ना, उसको डाल देंगे सीजी अपने एससीईआरटी के वेबसाइट में, तो हम लोग उसको देख लेंगे फिर यूट्यूब में भी प्रोग्राम को।
अच्छा, यूट्यूब का जो आ, प्रोग्राम को डालने की आवश्यकता नहीं मैडम। पीटीडी छत्तीसगढ़ और S L M A C G, ये दो ऐसे यूट्यूब में ओपन वो हैं जिसमें आप क्लासेस वगैरह का देखते होंगे। इसमें आप यदि देखेंगे तो आपको मिल जाएगा।
सर इसी को डाल देंगे।
जी
सर इसी को डाल देंगे, कैसे खुलेगा? मैंने कोशिश की तो नहीं खुला।
अच्छा, कैसे खुलेगा? जी हाँ जी हाँ, ठीक है ठीक है, बिल्कुल डाल देंगे, बिल्कुल डाल देंगे, ग्रुप में भी डाल देंगे।
जी सर, तो इसको डाल देंगे तो मैं पूरे स्टाफ को शेयर कर दूंगी, तो सब लोग अपने अपने तरीके से काम करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल,
ऐसे हमारे यहाँ के जिला प्रभारी लोग मॉनिटरिंग कर रहे हैं, जो टारगेट मिला है उसको, तो उसके फोटो वगैरह आपको शेयर करेंगे बहुत जल्दी सर।
हाँ हाँ जी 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 जी
बहुत अच्छा रहा है सेशन, बहुत कुछ जी सर।
जी हाँ मैडम, मैडम हमने एक डीसीएल ग्रुप भी बनाया है, डीसीएल एससीईआरटी ग्रुप, और उसमें पूरे प्रदेश के डीसीएल मेंबर और हमारे जो अधिकारी हैं डायरेक्टर, एडिशनल डायरेक्टर एससीईआरटी, वो भी उस ग्रुप में है,
उसमें डाल।
जी जी सर।
तो उसमें भी डाल देंगे।
जी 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 सर, ग्रुप अभी बना है ना कल परसों से, देखी हूँ मैं उसी में।
उसी में इसीलिए बनाया है कि उसमें सारी सूचनाएं रहेंगी। जी कल कल हाँ कल ही बनाया है।
जी जी सर, हाँ हाँ कल ही बना है, देखी हूँ मैं, तो उसमें डाल देंगे तो हम लोग उसको देख लेंगे।
जी मैडम
तो यूट्यूब में अच्छा ब- काफी इंटरेस्टिंग मतलब अ, दिखाई भी देता है, तो सबकी रुचि भी बढ़ेगी, स्टाफ के लोगों की भी।
जी हाँ और बताइए, और बताइए।
जी सर, thank you.
नमस्कार सर।
हम्म
सर दंतेवाड़ा से बोल रहा था। नमस्कार सर।
हम्म,
हाँ नमस्कार।
सर हमारे यहाँ दंतेवाड़ा में सर फोटो अपलोड किए हैं, लेकिन 10-12 सेंटर का फोटो सर सेव हो गया है, लेकिन उनका केंद्र का दिखा नहीं रहा है सर फोटो का।
बताइए क्या है इसमें ऐप में किए हैं कि पोर्टल में किए हैं?
नहीं, पोर्टल में सर।
पोर्टल में किए हैं आप?
जी सेव दिखा रहा है जी।
अच्छा, सेव दिखा रहा है लेकिन वो नहीं कर रहा है, तो आप कृपया हमें ना मैसेज बना के भेज दीजिए, हम इसको एनआईसी को फॉरवर्ड कर देंगे।
जी।
आज मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि ये जो प्रशासनिक दिक्कत वाले प्रश्न नहीं, आज डीसीएल का प्रशिक्षण है तो डीसीएल के संबंध में कुछ बात करें।
Sir sir.
ये जो Problem है हम लोग तो दिन रात सॉल्व कर रहे हैं, लगातार आपके प्रश्न आते हैं, हम एनआईसी को भेजते हैं और इसके बारे में हम अलग से भी सेशन करते हैं।
Sir.
तो मैं चाहूंगा अभी सर बैठे हुए हैं एडिशनल डायरेक्टर एससीईआरटी, तो कोई आप एकेडमिक कोई प्रश्न है, कुछ समझना चाहते हैं एससीएल से, स्टेट सेंटर फॉर लिटरेसी, आज उससे संबंधित प्रश्न हो तो ज़्यादा अच्छा।
Sir sir.
अकादमिक प्रश्न डाइट वालों को पूछने दीजिए।
बताइए कोई डाइट, डीसीएल के कोई डाइट वाले बताएँ। आज के वेबिनार में कोई आपके प्रश्न हो, कोई अकादमिक समस्या हो, आप अनम्यूट कर सकते हैं। जिसके पास वेबएक्स का लिंक है, सभी जिलों को दिया गया है, आप अनम्यूट करके बोल सकते हैं। सबका लिंक खोल दिया ना। चलिए, कोई जिला नहीं लग रहा है मुझे, तो बहुत अच्छी बात है।
एक प्रश्न चैट बॉक्स में।
हाँ बताइए, प्रश्न चैट बॉक्स में है? चैट बॉक्स में कोई प्रश्न दिख रहा है क्या सत्या जी आपको? कोई प्रश्न है क्या चैट बॉक्स में?
डाइट रायपुर से मैं बोल रहा था, सुशील जैन।
हम्म, बोलिए सर।
सर, ये मोहल्ला क्लास की जो मॉनिटरिंग की जानी है उसके लिए कोई प्रपत्र एससीईआरटी से निर्धारित बना है या किस स्तर पे की जानी, थोड़ी सी उसके बारे में जानकारी हो तो दें प्लीज।
अ, सुशील, अभी जो आप लोग जाएंगे है ना, तो उसमें तो केवल ये देखना है कि, अ, जो संख्या है, कुल कितने बच्चे एनरोल्ड हैं और कितने बच्चे जो हैं उपस्थित हैं। ये मॉनिटरिंग के लिए हम पोर्टल में एक अलग से व्यवस्था कर रहे हैं जो जल्दी आपको मिल जाएगी। अभी तो हमको केवल ये कंफर्मेशन चाहिए कि जो मोहल्ला क्लास इन लोगों ने जो, अ, सी एस सीज बता रहे हैं कि ये मोहल्ला क्लास हमने बनाई है और इसमें इतने बच्चे जुड़े हुए हैं और ये कक्षाएं चल रही है, वो अपने लेवल पे बता दीजिए, क्योंकि हम पोर्टल में ये व्यवस्था कर रहे हैं, इसलिए प्रपत्र अलग से कोई डेवलप नहीं किया है, क्योंकि हम फिजिकल कोई, अ, प्रपत्र बना के जानकारी इकट्ठा नहीं करना चाहते हैं।
धन्यवाद सर।
चलिए, और प्रश्न किसी का है? चलिए तो ठीक है, समय हमारा पूरा हो गया है। वैसे भी एक घंटे की बजाय हम लोग ने डेढ़ घंटे में पूरा सत्र किया है, क्योंकि विषय ज़्यादा थे और पहली बार एस सी आर टी के हुआ है। तो मैं एस एल एम ए की ओर से और इस पी एल ए के प्रभारी होने के आ, हैसियत से मैं आज S C L S C R T द्वारा जो ये पहला हमारा जो, वैसे तो पहले भी किया लेकिन सेपरेटली, हाँ बोलिए।
हेलो। हाँ, योगेश शुक्ला बोल रहा था, डाइट कोरिया से।
हाँ हाँ बोलिए सर।
हाँ, अरे मैं कह रहा था जैसे मोहल्ला क्लास के साथ ये का मोहल्ला क्लास देखना है, ऑफलाइन करेंगे कि ऑनलाइन मॉनिटरिंग?
हम्म
एकेडमिक सदस्य हम लोग।
फिर से बोलिए सर।
हेलो।
शुक्ला सर आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है, फिर से बोलिए।
एक मैं यहाँ नेट का दिक्कत है डाइट में।
हाँ बोलिए ना।
हाँ, मैं वो डाइट कोरिया से बोल रहा हूँ।
जी।
आ रही है आवाज़?
हाँ आ रही है, आ रही है, आवाज़ आ रही है, फिर से बोलिए प्रश्न आपका।
जैसे मोहल्ला क्लास उसका निरीक्षण और साथ में साक्षरता का मोहल्ला तो बात की है एडिशनल साहब।
हाँ हाँ।
तो ये ऑफलाइन ऑनलाइन?
ऑफलाइन कि ऑनलाइन करना
नहीं, ऑफलाइन करना है, मतलब ऑनलाइन नहीं है, आपको वही प्रत्यक्ष रूप से देखना है।
हाँ।
जी।
अच्छा।
जी जी।
मैं कि फिर वो दिक्कत जाती है ना कि लोगों को भेजो, इंटीरियर में ब्लॉक है।
जी हाँ जी हाँ। अपने आसपास कर लीजिए सर, अपने एक आसपास कर लीजिए, और कुछ जो लोग जहाँ हैं वहाँ से आप टेलीफोनिक माध्यम से भी कर सकते हैं, इसके बारे में एडिशनल डायरेक्टर सर बताएंगे।
तो दिक्कत तो जाती है। हाँ।
शुक्ला जी, देखिए क्या है कि इसके लिए ये व्यवस्था बना के दी गई है कि जो लोग, जो संकाय सदस्य जहाँ रहते हों, क्योंकि अभी पूरे राज्य में बड़ी मात्रा में जो है वो कक्षाएं लग रही है, मोहल्ला क्लासेस बड़ी मात्रा में है, मतलब मुझे लगता है कि पचास हज़ार से ज़्यादा मोहल्ला क्लासेस का आंकड़ा पार हो चुका है कल तक, और करीब बीस लाख के आसपास बच्चे पढ़ रहे हैं, ये हमारे पास रिपोर्टेड है, ठीक है।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो अभी ये है कि जो लोग जहाँ रहते हैं निश्चित रूप से उनके घर के आसपास मोहल्ला क्लास लग रही है, तो वो लोग अपनी जगह के आसपास एक बार वेरीफाई कर लें।
अच्छा। हाँ।
हम लोग ये देखना चाहते हैं कि ये ऑनलाइन सिस्टम बनाया गया है और जिसमें हमने वेबिनार किया था और सभी डी डीओज को और डाइट प्रिंसिपल को भी उसमें उपस्थित रहने के लिए कहा गया था। और
सी एस सी भी किए थे आप लोग उसका सीएससी भी कभी हुआ है?
आप एक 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 मिनट शुक्ला जी, आपकी आवाज़ थोड़ी, मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है? साफ आवाज़ आपकी?
हाँ हाँ।
हाँ, तो आप मुझे सुन लीजिए, क्योंकि आपकी आवाज़ जो है वो साफ नहीं आ रही है।
हाँ हाँ।
तो पहले मैं आप जो पूछना चाहते हैं मैं बताना चाहता हूँ उसको कि हमने जो है वो डाइट प्रिंसिपल के साथ भी वेबिनार किया है और सी एस सी के साथ भी किया है।
हम्म हम्म।
वो पोर्टल आपको बताया गया था, बहुत सिंपल है कि जो हमारा C G school dot in है उसमें सी एस सी के कामों को जब सी एस सी क्लिक करता है तो उसमें मोहल्ला क्लास बनाए ऐसा ऑप्शन आता है, उसको क्लिक करके उसने मोहल्ला क्लास बना दिया है।
हाँ।
और शिक्षकों के द्वारा जो है, शिक्षकों के काम पे जब शिक्षक जाते हैं उसको ओपन करते हैं तो उसमें मोहल्ले में, मोहल्ला क्लास में बच्चों को जोड़े ये ऑप्शन है और वो बच्चों को जोड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म,
ये ऑनलाइन सारा है। हम जल्दी ही इसकी रिपोर्ट आप तक पहुंच जाए, हम ऐसी व्यवस्था कर रहे हैं। तो रिपोर्ट आप तक पहुंचना और आपके द्वारा उसको जाने के बाद उस पोर्टल पे रिपोर्ट करना कि हमने इस क्लास को देखा है और संतुष्ट हैं कि असंतुष्ट हैं, ये वाला मुद्दा है।
अच्छा।
परंतु तब तक जब तक नहीं बनता है तब तक आप यदि ये व्यवस्था कर पाएँ कि आपके संकाय सदस्य जहाँ रहते हैं उनको अल्टरनेट डेज में ये बोल दें कि भाई आप अपने घर के आसपास मोहल्ला क्लास देख लो।
हम्म।
तो हम और कुछ ज़्यादा नहीं चाहते हैं कि हम ये चाहते हैं कि जो सीएससी रिपोर्ट कर रहे हैं कि साहब ये फलाने गांव के फलाने मोहल्ले में हमने एक क्लास बनाई है, उसमें ये शिक्षक प्रभारी है और ये तीस बच्चे वहाँ पढ़ने आते हैं, तो वो भर देख लें कि क्या वाकई में क्लास बनी है, क्या वाकई में वो शिक्षक जिसको प्रभारी कह रहे हैं वो वहाँ उपस्थित था, और तीस बच्चे क्या एनरोल्ड हैं, और यदि हैं तो उस दिन कितने बच्चे आए हुए थे। फिजिकली देख लें। अभी आप एक टीचर जो है अपनी कॉपी पे नोट कर ले कि भाई मैं ये ये, ये मोहल्ला क्लास देखा हूँ और ये टीचर था, ये बच्चे थे। उसके बाद जब हम ऑनलाइन सिस्टम आपको देंगे, हम एक्सेस देंगे, बहुत जल्दी इस काम को हम करने वाले हैं, तो आपको वो एक्सेस मिलेगा। क्योंकि इसके तुरंत बाद हमारा काम मोहल्ला क्लास के जो है मॉनिटरिंग से ज़्यादा इस बात पर हम सीधे जुड़े हुए हैं कि हमको असेसमेंट करना है, और असेसमेंट के लिए एस सी आर टी और डाइट्स जो है सीधे जो तौर पर जिम्मेदार है। तो जब आप वो कक्षाएं हमको लग रही होंगी तभी असेसमेंट हो पाएगा ना। पिछले साल के हमारे अनुभव बहुत ख़राब रहे हैं। वो अनुभव इसलिए ख़राब थे कि यदि शिक्षक ने कहा कि या सीएसए ने कहा कि ये मोहल्ला क्लास लग रही है और यदि वो कक्षाएं नहीं लग रही है तो इसका मतलब ये होगा कि जब असेसमेंट ऑनलाइन हम करवाएंगे तो वो फर्जी नंबर आएंगे, क्योंकि जब बच्चे ही नहीं आ रहे तो असेसमेंट कैसे होगा। इसलिए मुझे व्यक्तिगत तौर पर ये लगता है कि असेसमेंट ईमानदारी के साथ हो, वास्तविकता में हो, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि वो बच्चे फिजिकली वहाँ पर आएँ। और यदि हम ये देख पाएँ कि बच्चे आ रहे हैं और ये सुनिश्चित हो जाए, तो जब बच्चे आएंगे तो फिर टीचर निश्चित रूप से असेसमेंट भी करेगा। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को लेकर बहुत कैसे हमको करना है और कैसे दूर जाना पड़ेगा वो स्थिति नहीं है।
हम्म हम्म।
अभी आप जो भी जितने आसानी से अप्रोच कर सकते हैं फिजिकली, आप एक दो परसेंट का भी कर लेंगे तो हमको ये तो पता लग जाएगा ना कि जो सैंपल हम ले रहे हैं वो वाकई में वहाँ कक्षाएं लग रही है अथवा नहीं लग रही।
हम्म। ठीक है सर, धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और अब हम आ, आज का यह राज्य स्तरीय वेबिनार समाप्त करते हैं। मैं बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ एससीईआरटी के डायरेक्टर सर को और एडिशनल डायरेक्टर आदरणीय शिवहरे सर को, यहाँ के प्रकोष्ठ प्रभारी मैडम प्रीति सिंह और सोनी सर को, और हमारे यूनिसेफ और बीपीएलए के सारे कंसल्टेंट और ख़ास तौर पे शिक्षा सलाहकार हमारे सत्यराज जी को, और पूरी टीम हमारे दिवाकर जी और सतीश जी, जिन्होंने महेश, सभी लोगों ने मिलकर आज के इस वेबिनार को सफल बनाया। धन्यवाद। जय हिंद, जय अक्षर।